हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज ऑप इंडिया के इस स्पेशल टेलीकास्ट में आपका स्वागत है। Welcome all. तो जैसा पहले ही मैंने हिंट दे दिया, थोड़ी इंग्लिश थोड़ी हिंदी, इस तरीके से वार्तालाप चलेगी। और आज हमारे साथ जो स्पेशल गेस्ट हैं वो हैं vivek agnihotri, filmmaker हैं और सामाजिक मुद्दों पे अपनी राय भी रखते हैं। तो सबसे पहले तो Vivek ji, thank you for joining us and congratulations that the movie is finally releasing. And the movie that we are talking about uh, is the Kashmir Files. ये बट uh, ये सिर्फ मूवी की बात में, के बारे में ही हम बात नहीं करेंगे, बात हो सकता है इधर उधर निकलते कहीं और भी चली जाए, लेकिन ये जो ओकेज़न है जिसके कारण आज vivek agnihotri हमारे साथ हैं, वो इसलिए क्योंकि 11 मार्च को the Kashmir files release हो रही है और उस फिल्म की बनने की कहानी, उससे आपको क्या एक्सपेक्टेशन रहनी चाहिए, उन सब चीज़ों पे हम बात करेंगे। तो फिर से बधाई हो सबसे पहले तो, finally it's releasing. I think पहले तो कोविड का चक्कर था, उसके पहले भी कुछ इश्यूज थे I think, और अब 11 मार्च को, अब तो फिंगर्स क्रॉस ना, अब तो कुछ नहीं।
हाँ, तो हाँ, अब तो अब तो इतनी जल्दी, अब मुझे लगता नहीं 20 दिन में चौथी वेव आ सकती है तो पर या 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 फाइनली 11 मार्च को, पर uh, सिर्फ थिएटर्स में रिलीज हो रही है ये, ओटीटी में नहीं।
<laughs> बिल्कुल। तो हाँ, राइट, थिएटर का, हाँ, तो वो इनफैक्ट पहला सवाल मेरा यही रहेगा कि ये जो डिसीज़न था कि थिएटर में ही रिलीज़ करना है, इसके पीछे इकोनॉमिक्स है या कोई और वजह है? आपको लगता है कि नहीं, ये एक ऐसी मूवी है जो कि बड़े स्क्रीन पे सन्नाटे में आ, लोगों को एक एक तरीके से एकांत में इसको देखना चाहिए।
हम्म,
ओटीटी में तो चलो आप है ना, वो उतना एनग्रॉस नहीं रहते, आपको कहीं फ़ोन आ सकता है, घर के का माहौल होता है।
हम्म।
तो क्या या इकोनॉमिक थी कि नहीं, मूवी में इतना पैसा लगा है तो थिएटर में ज़्यादा पैसा आता है, तो क्या वजह थी कि आपने थिएटर को इंसिस्ट किया और ओटीटी पे रिलीज़ नहीं करेंगे?
नहीं, एक्चुअली उल्टा है। अगर मैं थिएटर में रिलीज़ करना मतलब इट्स लाइक सेमी सुसाइड।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
हाँ, मीडियम साइज फिल्म्स जो हैं थिएटर में आज की तारीख में रिलीज़ करना यानी एब्सोल्यूट लॉस ऑफ मनी है, राइट?
हम्म। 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 ओके। हम्म।
आ, ये यानी आप किसी से पूछ लें, मैथमेटिक्स, सिंपल मैथमेटिक्स है, उसमें कोई ज़्यादा दिमाग लगाने,
हाँ। अच्छा, तो इकोनॉमिक्स उल्टा होता है कि ओटीटी पे ही आप सेफ रहते हो।
ओटीटी में ही आप पैसे कमाते हो आज की तारीख।
अच्छा, हम्म, इतनी जल्दी बदल गई?
तो
मुझे लगता है 3-4 साल तक पहले तक तो ओटीटी पे लोगों का इतना भरोसा नहीं था कि यहाँ से इतने।
हाँ, लेकिन जब ये लॉकडाउन हुआ, थिएटर्स बंद हो गए, तो इनके पास कंटेंट नहीं था ओटीटी वालों के पास, तो इन लोगों ने अनाप शनाप प्राइस में खरीदना शुरू किया।
हाँ, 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 राइट, राइट, हाँ, राइट, राइट।
तो एक्चुअली हमको भी बहुत vulgar amount of money offer किया था।
हम्म, हम्म,
एक्चुअली नेटफ्लिक्स के जो वो सीईओ थे उस वक्त मेरे ऑफिस 2-3 बार आए कि कश्मीर फाइल्स एक्सक्लूसिव हमारे साथ कर लो, मतलब no theatres, direct to this thing.
हम्म, हम्म, Netflix, हाँ,
तो तीन रीजंस थे।
हम्म।
एक रीज़न तो ये था कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्रिएटिवली ये फिल्म जो है ये अगर आप थिएटर में नहीं देखेंगे तो आप इस फिल्म को यानी अप्रिशिएट नहीं कर पाएंगे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
कुछ चीज़ें होती हैं जैसे शिंडलर्स लिस्ट, Because इस तरह की फिल्में जब आप देखते हैं सिनेमा में तो you become part of the scene.
हम्म हम्म।
तो आप जैसे यानी एक तो होता है कि खिड़की से आपने कहा वाह कितना खूबसूरत लैंडस्केप है, अच्छा दृश्य है, दूसरा आप खुद जंगल में घूमने चले गए, तो ये वैसा है फिल्म का एक्सपीरियंस।
राइट। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न ये था कि पहली, पहले लॉकडाउन में, दूसरे लॉकडाउन में, फिर तीसरे में, यानी तीनों वेव्स में, तीनों में हम वेट करते रहे और ये हमें अच्छे से पता था कि आ, टेबल पे इसमें लॉस है एक तरह का।
हम्म। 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 ओके।
आ, अगर फिल्म अच्छा बिजनेस कर जाए, लोग देखने जाएं, तब तो फिर कुछ उम्मीद है।
हम्म।
लेकिन अगर जैसे मीडियम साइज को लोग रिस्पॉन्ड करते हैं इंडिया में, अरे कौन जाए, ओटीटी में देख लेंगे, तब तो ये बिल्कुल यानी हार्ट अटैक लाने वाली सिचुएशन है जिनने पैसे लगाए।
हम्म, राइट। हम्म। बिल्कुल।
पर एक जो एक मुद्दा था जिसके पीछे मैं बहुत दिनों से काम कर रहा हूँ, मैं अकेला आदमी कर रहा हूँ, इसके लिए मैंने आई एन बी मिनिस्टर से भी बात की है, इंडस्ट्री के जितने ट्रेड के हमारे उसके एसोसिएशंस के प्रेसिडेंट्स उनसे बात की है, कई बड़े डायरेक्टर से बात की है। और ये एक बहुत डेंजरस एक चीज़ है जो किसी को समझ में नहीं आ रही है।
हम्म।
हुआ क्या है कि चूंकि ये दौड़ लग गई, मीडियोक्रिटी जो बॉलीवुड की उनकी दौड़ लग गई, अच्छा पैसे मिल रहे हैं तो हमें क्या मतलब कंटेंट से, बनाओ गहराइयाँ, बनाओ लक्ष्मी, बनाओ राधे, और हमें क्या लेना देना है इन चीज़ों से, हम पैसा खींच लेते हैं ओटीटी कंपनी से, तर जितना निचोड़ लो निचोड़ लो।
हम्म। हम्म। राइट। हाँ हाँ। <laughs> हम्म। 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 जब तक वो खर्च कर रहे हैं। हम्म। हम्म।
एक बात।
हम्म। हम्म।
दूसरा, जो लोग थिएटर में भी रिलीज करते हैं वो भी अल्टीमेटली अपना सारा का सारा जो आईपीआर है, भाई आपने समझिए 200 करोड़ एक फिल्म में खर्च किए तो उसका एंड प्रोडक्ट क्या है, एक फिल्म ढाई घंटे की और कुछ नहीं बचा।
हम्म। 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 राइट। हम्म।
तो वो आईपीआर जो आपका है वो सारा का सारा ओटीटी को बेच देते हैं परपेचुअल।
हम्म। हम्म।
तो मतलब आज बॉलीवुड का, मैं साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, बॉलीवुड जिसको वर्ल्ड के टॉप सुपरस्टार्स रूल कर रहे हैं आज, वो बॉलीवुड का जितना कंटेंट है ऑलमोस्ट 97-98% कंटेंट पूरी तरह से तीन अमेरिकन कंपनीज ओन करती हैं।
अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
करेक्ट? ये वर्ल्ड की किसी और कंट्री में ऐसा नहीं हुआ, इंडिया एक स्पेशल केस है।
हम्म।
और मुझे ओटीटी वालों ने ही बताया, उन्होंने बोला कि no, why nobody is realising कि अगले पाँच दस साल में तो सारा का सारा इंडिया का सॉफ्ट पावर अमेरिका ओन करेगा,
हम्म। क्या है? इंटरेस्टिंग। हाँ।
राइट? तो जब आपका सारा सॉफ्ट पावर वो लोग कंट्रोल कर रहे हैं तो वो अपने हिसाब से एक सटल, और फिल्म से अच्छा मीडियम क्या होता है, एक सटल सॉफ्ट लेवल पे एक नई जनरेशन जो है वो पूरी तरह से अमेरिकन वैल्यूज, अमेरिकन चीज़ें वो करेगी फॉलो, और आपका कोई कंट्रोल नहीं रहेगा।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
तो आपके पास आर्मी ज़रूर है, लेकिन जो क्रिएटिव सॉफ्ट पावर है वो पूरा आपने बिना जाने हुए लोगों को दे दिया।
हम्म। हम्म।
अमेरिकन प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स जो थे उनने लड़ाई लड़ी, उनने कहा हमें कितना भी लॉस हो जाए पर हम जब तक थिएटर में फिल्म रिलीज नहीं होगी हम ओटीटी को नहीं देंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए बड़ी बड़ी फिल्में दो साल से बैठे हैं। उन्होंने कहा हम सिनेमा हाउस में ही करें, क्योंकि सिनेमा हाउस में जब आप जाते हैं तो जो टिकट खरीदते हैं उस टिकट का जो डिस्ट्रीब्यूशन है पैसे का वो तो आपके सब लोकल लोगों को जा रहा है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
एक सिंगल स्क्रीन में जाते हैं तो पार्किंग वाले को भी पैसे मिल रहे हैं, समोसे वाले को भी मिल रहे हैं, पॉपकॉर्न को जितनी भी गाली दो मिल तो किसी राम प्रसाद या श्याम प्रसाद को मिल रहा है ना।
हम्म हम्म। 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 हम्म हम्म।
और आईपीआर भी आपका थिएट्रिकल का पूरा इंडिया में रहता है, सैटेलाइट भी आप इंडिया में रखते हैं, लेकिन अभी तो आप सारे के सारे राइट्स उठा के उनको बेचते रहे, आपका कुछ है ही नहीं।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
You are just a vendor जिसने यानी बैक ऑफिस है, आपने जैसे प्रोग्राम लिख के भेज देते हैं माइक्रोसॉफ्ट में।
हम्म। तो ये जो नेटफ्लिक्स ओरिजिनल, अमेजन ओरिजिनल, इस तरह की जो मूवीज आती हैं, उसका पूरा का पूरा एक्सक्लूसिव जो राइट्स होता है, आप कह रहे हो कि वो अमेरिकन कंपनीज के इंडियन सब्सिडियरी के पास भी नहीं वो
नहीं तो नेटफ्लिक्स के पास, नेटफ्लिक्स में जो भी खरीदते हैं वो सारे डिसीजन मेकिंग अमेरिका में होती है, अमेजॉन की भी वही हो।
तो हाँ हाँ। हाँ राइट, वो क्या खरीदना है वो तो ऑब्वियसली उनका है।
हाँ तो आईपीआर उनका, आईपीआर अमेजॉन का है, हाँ आप उन्हीं का है सारा पेरेंट कंपनी।
आईपीआर की जो अच्छा, पेरेंट कंपनी की अ, हाँ, ऐसे भी आई थिंक इंटरनल शायद उनके वही होंगे कि अगर इंडियन सब्सिडियरी भी ओन करे तो अल्टीमेटली ओन तो वही करेंगे।
नहीं नहीं, वो सब्सिडी सब्सिडी नहीं ओन करती, वही ओन करते हैं।
अ, है भी नहीं उनका, हाँ ओके।
कल को अगर इंडिया में नेटफ्लिक्स बंद हो गया या अमेजॉन बंद हो गया, पर गहराइयाँ के राइट्स तो उन्हीं के पास रहेंगे।
हम्म हम्म। राइट राइट, हाँ राइट, एग्जैक्टली, वो तो उस तरीके का उनका रहेगा ही।
या
या दैट्स इंटरेस्टिंग, क्योंकि ऐसा कुछ लोग ये भी कह सकते हैं कि ये तो जब थिएटर में रिलीज़ हो रही थी मूवीज़ तब भी ऐसा कह सकते हैं कि बाहर विदेशी जो आ, पैसा लगाने वाले हैं, लगा के अगर वो फिल्में बनाएं या डिस्ट्रीब्यूटर्स अगर कंट्रोल करें आ, तब भी वो एक तरीके से कंट्रोल तो रख सकते हैं।
हम्म।
लेकिन आई थिंक यहाँ सबसे बड़ा एग्जैक्टली exactly, हाँ, और दूसरा बिजनेस का भी, इवन दो आप चाहें कि हम ऐसी फिल्में बना लेंगे चाहे वो बिके या ना बिके, लेकिन कहीं ना कहीं वो सब्जेक्टिव चीज़ तो खटकेगी ही कि अल्टीमेटली अगर फिल्में लगातार फ्लॉप हो रही हैं तो आप कब तक उस चीज़ को जारी रख सकते हो।
हाँ, क्रिएटिव कंट्रोल रख सकते हैं पर आईपीआर कंट्रोल नहीं रखते थे ना। हाँ। या हम्म। या
जबकि यहाँ ओटीटी में फिल्म कितनों ने देखी क्या नहीं देखी वो डेटा इतना मुझे नहीं लगता कि बॉक्स ऑफिस की तरह ट्रांसपेरेंट है वो तो।
नहीं नहीं, ट्रांसपेरेंट क्या, बिल्कुल झूठी है। अभी नेटफ्लिक्स के जो आए थे हेड यहाँ पे, उनका इंटरव्यू सबने पढ़ा ही है।
हाँ। हाँ। राइट।
He said कि इंडिया में तो हमारी कोई व्यूअरशिप ही नहीं है, and we are, India is the only country where we are totally unsuccessful.
हाँ उन्होंने Right right right.
और वो इसलिए है कि आ, आ, ये पूरी तरह से एक यंग, जो 2000 के बाद पैदा हुए हैं जो लोग ना, ये यंग लड़के लड़कियां को उनने एम्प्लॉय किया हुआ है और उनने पूरी तरह, तो वो फीडबैक भेजते हैं अमेरिका, और वो सब लोग, आ, मैं सबसे पर्सनली मिला हूँ, बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी के लोग हैं।
हम्म। हम्म हम्म। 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 ओके।
लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी के भी नहीं है एक्चुअली, उन्हें पता भी नहीं है लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी क्या होती है।
हम्म।
बट अब वो आइडियोलॉजी, वो आइडियोलॉजी आज की तारीख में क्या हो गई है, hate anybody who talks about India और Indian problems and all that.
वो आइडियोलॉजी कह लें। हम्म। हम्म। हाँ।
तो उनका वही प्रॉब्लम माँ बाप के साथ है, वही प्रॉब्लम समाज के साथ है।
हाँ। हाँ, मतलब वो कि ये हुआ कि आप दुनिया में हर चीज़ को ऑप्रेस्ड और ऑप्रेसर की नज़र से देख रहे हैं, और उसमें इनका जैस, ज, जैसा मैं समझ रहा हूँ कि इनके नज़र में इंडियंस, खास करके हिंदू और ख़ास करके अपर कास्ट मेल हिंदू, जिसमें आप फिट बैठते हो and able able bodied also तो वो <laughs> So, हाँ, तो ये इससे बड़ा तो ऑपरेसर हो ही नहीं सकता दुनिया में।
हाँ हाँ, ब्राह्मण able body thank God I am not fair enough. हाँ,
आप पता नहीं कितने लोगों को ऑपरेस कर रहे हो। As a male you are oppressing a woman, as a Brahmin you are oppressing a lower caste, as a North Indian actually you are oppressing a South Indian. तो एनीवे वो तो ये जो वो
और हिंदी भी अच्छी बोलता हूँ तो साउथ इंडियन लैंग्वेजेस की केयर नहीं करता
So forget the woke guys, but ये जो बात हमने की अभी अमेरिका वाली, और अभी I think लगभग महीना या उससे ज़्यादा आप अमेरिका में ही रहे हो, forty five days right.
करीब forty five days,
और वहाँ कई जगहों पे इस इस the Kashmir files को दिखाया, सोलह शहरों में।
सोलह शहरों में,
तो वहाँ मतलब क्या रिएक्शन रहा? जैसा आप कह रहे हो, एक तो रिएक्शन लोगों का जिन्होंने देखा जो कि एनआरआईज वहाँ पे होंगे, क्या अमेरिकन सिटीजन्स ने भी देखा जो कि हो सकता है जिनका वर्ल्ड व्यू जो है वो Washington Post, New York Times पढ़ के जो बनता है, क्या वैसे लोग भी देखने आए, क्या उनका भी फीडबैक? तो दोनों में दोनों किस तरह का फीडबैक मिला? एक तो जो एनआरआईज होंगे, इंडियंस होंगे, और दूसरा अगर किसी यूएस वाले ने देखा हो।
तो देखो, हम तीन पार्ट में रिएक्शंस को डिवाइड कर सकते हैं। हालांकि था एक ही रिएक्शन सबका, पर तीन तरह की ऑडियंस थी।
<laughs>
एक तो हमने फोकस किया था मल्टी एथनिसिटी के ऊपर, तो उसमें हमने बहुत सारे whites, policy makers, mayor, governors, इस तरह के सेनेटर्स, कांग्रेसमैन, उनको बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस दिया था। प्रायोरिटी वही थे एक्चुअली, क्योंकि फ्री कश्मीर जब कैंपेन हुई थी तो इन्हीं लोगों ने उसमें बढ़ चढ़ के एक्टिविज्म किया था। तो ऐसे लोगों को, ब्लैक्स को, हिस्पैनिक्स को, एशियन, चाइनीज़, वियतनाम, कोरिया, उस तरह के लोगों को बहुत ज़्यादा बुलाया था। फिर हमारी सेकंड प्रायोरिटी थी नॉन कश्मीरी पंडित पीपल। ये बड़ा लोगों को स्ट्रेंज लगेगा सुन के, लेकिन उसका रीज़न ही कश्मीरी पंडित लोग तो देखेंगे ही फिल्म को, आ, तो वो थे ही,
उनकी non Kashmiri Pandits you mean Kashmiri Muslims?
No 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 no, people from Andhra, from Tamil Nadu, from all those thing. और इस पूरी कैंपेन को इस, हमें जो ऑर्गेनाइजर्स थे वो छत्तीस ऑर्गेनाइजेशंस थी अमेरिका की, लाइक वर्ल्ड सिख ऑर्गेनाइजेशन जो काफ़ी उनने फार्मर प्रोटेस्ट में भी रोल प्ले किया है, तो वो थे। अमेरिकन फिजिशियंस एसोसिएशन थी, तेलुगु एसोसिएशन थी, मराठा एसोसिएशन। तो इस तरह इंडिया के सारे प्रांतों को किया, उसका एक पर्पस था, एक रीज़न था उसके पीछे, तो वो लोग थे। तो मैं आपको दोनों बताता हूँ। जो आम पब्लिक थी वो घुसती तो ये सोच के थी कुछ कश्मीरी पंडित, कश्मीरी हिंदुओं के प्रॉब्लम पे, जेनोसाइड पे फिल्म देखने जा रहे हैं। और जब फिल्म ख़त्म हो जाती थी तो भूल भी जाते थे कि ये कश्मीरी हिंदुओं के इशू पे फिल्म है। उनको लगता था ये तो मेरी मेरे इशू पे फिल्म है, क्योंकि फिल्म वैसी नहीं है जो लोग सोच रहे होंगे इंडिया में कि अच्छा अब मज़ा आएगा, खूब किसी की बजाएंगे, ऐसी नहीं है वो। ये फिल्म एक्चुअली आपको ये दिखाती है कि जब ह्यूमैनिटी नहीं होती है तो क्या होता है। ह्यूमैनिटी तो सब बताते हैं ह्यूमैनिटी कैसी होती है, अशरफ भाई ने रामचंद्र की मदद कर दी, अच्छे चाचा जी, वैसी नहीं है ये।
हम्म।
ये अच्छाई नहीं बताती, बताती कि जब बुराई को आप प्रमोट कर देते हो तो क्या होता है।
हम्म।
और वो जो लॉस है वो इतना बड़ा लॉस है कि उसके बाद आदमी स्तब्ध रह जाता है।
हम्म।
तो एक तो वो रिएक्शन था, रोना वोना तो खैर रेगुलर है, वो तो सब रोते ही हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और दूसरा रिएक्शन था कश्मीरी पंडितों का, उनका ये था कि तीस साल से किसी ने हमारी बात कभी सुनी नहीं, है ना।
हम्म। हम्म।
पॉलिटिकली तो खूब बात हुई पर ह्यूमन स्टोरीज नहीं आई।
राइट। हम्म।
तो उनका ये था now healing process is beginning. जैसे गिरजा टिक्कू का सब केस जानते हैं, हर कोई जानता है।
हम्म हम्म हम्म।
और तो उनके भाई बहन देखने आए थे, वो अमेरिका में ही हैं, तो उनने चुपचाप निकल गए।
ओह।
मैंने कहा रुकिए रुकिए आप जाइए, नहीं नहीं वो निकल गए, वो लोग बात भी नहीं की किसी से।
हम्म।
बाद में उन्होंने मुझे मैसेज भेजा, मैंने डाला था उसको, उनकी परमिशन से ही डाला था, मैंने कहा मैं डाल सकता हूँ, और वो अभी भी सब जगह है मेरे Instagram Twitter वगैरह में।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो उसमें उन्होंने ये लिखा था कि for last thirty two years nobody in our family ever took Girija Didi's name, और इस विषय पे कभी कोई बात नहीं हुई, we just moved on with our life.
hmm. hmm. हम्म।
पहली बार ये फिल्म देखने के बाद हम सब लोग रात को बैठे, उनके बारे में बात की, we cried, and ऐसा लगता है हमारी फैमिली में हीलिंग प्रोसेस चालू हो गई। So this was more or less Kashmiri, मैंने समराइज कर दिया।
hmm आई थिंक इससे बॉक्स ऑफिस पे जो भी हो, हम तो खैर obviously we would want it to be a super hit, लेकिन इससे बढ़िया आपको रिटर्न क्या मिल सकता है?
हाँ, ये तो है ना, ये एक अचीवमेंट हो जाता है ना, सेटिस्फाई।
हम्म हम्म हम्म।
और जहाँ तक जो अमेरिकन और ब्लैक्स और ये तो उनके बहुत सारे रिएक्शन जो मैं अब रिलीज़ करूँगा towards the release of the film, तो उन लोगों ने देख के एक ही बात बोली कि why this story is not known in America, they thought otherwise.
hmm hmm. हम्म। hmm. right. Hmm hmm.
और ये जो सा आर्मी रेप करती है, वो करती है, ये स्टोरीज चलती हैं वहाँ पे, और ये फिल्म फ्रंट फुट पे उस प्रॉब्लम से डील करती है, उस इशू को एड्रेस करती है, ये आर्मी वाला स्टेट नहीं, आर्मी वाला जो है।
हम्म हम्म। ये तो बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो जब उनने आंखों से देखा, अच्छा सत्य घटनाओं पे आधारित है, फिल्म में DISCLAIMER में लिखा हुआ है ये क्या क्या सोर्सेज हैं इसके, तो दे अंडरस्टैंड।
हम्म। हम्म हम्म।
तो उसका नतीजा ये हुआ कि वॉशिंगटन डीसी में कई सारे सेनेटर्स और वो लोग आए थे, तो उनने बोला कि ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लॉबी क्यों नहीं करती है, why don't they come and meet us and tell us about it.
हम्म। hmm हम्म।
Pakistan से तो हर दूसरे दिन कोई आके लॉबी करता है।
राइट।
तो मैंने पूछा तो मेरे को एम्बेसडर साहब ने बोला कि इंडिया में इंडियन इंडियन जो एम्बेसी है, they are not legally allowed to do lobbying, इसलिए वो कर नहीं पाते।
हम्म राइट। हम्म अच्छा।
तो उसके बाद तो उनने बोला कि अच्छा ऐसी बात है, then they organised Capitol Hill में for the first time in history जो नॉन एमपी या नॉन पॉलिटिकल लोग हैं, a congressional reception for me and Pallavi.
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म राइट।
और वहाँ पे अपने जो वो जो कांग्रेसमैन अपने वो राजा क्या Krishnamoorthi, he came, Brar came, Mike Warner who's a very big senator, very number one senator, Indian caucus का चेयरमैन भी, all these people came, they gave speeches and they just spoke about the film.
हम्म। hmm hmm hmm. And they were like these senators were mostly from, uh, I mean, Democrats or Republicans, yeah, mix.
दोनों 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 we got Mike Warner is a Democrat guy, Brar is a conservative guy, Raja is Democrat.
Okay, I have no idea. Huh. Huh. Hmm.
So it's a mix of both.
Okay.
Actually ज़्यादा डेमोक्रेट। अच्छा, ये फिल्म डेमोक्रेट्स को ज़्यादा हिट कर रही है, They are finding a revelation.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
उनको लग रहा है ये तो हम तो कुछ और समझते थे, कंजर्वेटिव तो हमेशा से इंडिया के साथ ही थे, वो तो हाँ, they are
Yeah, yeah. Hmm. Or maybe they are clueless. <laughs> Mostly like <laughs> US conservatives.
या आई या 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 या
But yeah, Democrats think that they know because they, they think that they uh, NYT और WAPO में वो पढ़ लिया तो now they know everything.
या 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 Of course it open their eyes.
But so it actually hit them, you are saying. Huh? It opened their eyes. Uh,
और मेरे को तो अब वो कह रहे हैं कि आप आके इसका एक प्रेजेंटेशन करिए and all that, we'll get more congressman, Covid खत्म है तो शायद मैं जाऊं गर्मियों में।
hmm, hmm, hmm. Great, great.
या, या
अभी, अ, अ, जो ट्रेलर है, थिएट-, थिएट्रिकल ट्रेलर, वो देखा तो राइट, यू आर राइट कि ये, अ, उस तरह की मूवी नहीं है कि लोग कहें कि अब क्या होगा इस, you know, ये मस-, मसाला नहीं है। It's, it's a very, uh, real story. <clears throat> And, uh, जो मतलब, हालांकि फिल्म मेकिंग के बारे में मैं, मुझे तो कुछ खास मालूम नहीं है, लेकिन जो <laughs> नहीं होगा, <laughs> नहीं, नहीं, मुझे मालूम नहीं है, तो, uh, I would believe कि पहला स्टेप ऑब्वियसली राइटिंग जो स्क्रिप्ट है वो होती, होती होगी मूवी की।
ऐसा तुम बोलते हो पब्लिक में। <laughs>
तो ये जो आपका, I think जहाँ तक मुझे मालूम है, ये स्ट-, I don't know कि कितने मूवीज़ में इस तरह की होती हैं कि आपने स्क्रिप्ट बाद में तैयार की या स्टोरी बाद में तैयार की, सबसे पहले आपने असली कहानी रिसर्च की, लोगों से बातचीत की, अ, जो रियल विक्टिम्स हैं, कश्मीरी पंडित्स, कश्मीरी हिंदूज, उन सबसे बात की, उन सबके इंटरव्यूज़ भी आपने I think रिकॉर्ड किए, और उसमें से आपने स्टोरी, सबकी स्टोरी मिला के एक कॉमन स्टोरी पिरोई।
या या
हाँ, तो मतलब पहले से आपके दिमाग में कोई एक नॉवेल या कोई एक बंदे की कहानी, चाहे वो गिरजा टिकू या बंदी की कहानी, ऐसी नहीं थी। आपने प-, मतलब एक खुले मन से गए, सबको सुना और तब जाके स्क्रिप्ट निकल के आई है।
एक्चुअली शुरू में तो हमको पता भी नहीं था कि हम फीचर फिल्म बनाने वाले हैं।
अच्छा,
पूरा आइडिया इससे शुरू हुआ था कि एक डॉक्यूमेंट्री या हाँ ये हाँ
राइट। बहुत पहले जब मेरी बात, हमारी बात होती थी तो मेरे भी दिमाग में ऐसा ही था, जबकि ट्रेलर में से <laughs> अच्छा, जबकि ट्रेलर से देख के तो ये फुल लेंथ फीचर फिल्म है, लाइक एनी अदर सेंस द मसाला।
मेरे भी दिमाग में ऐसे ही था। हाँ हाँ या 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 नहीं, ये ये तो हमने कहा एक डॉक्यूमेंट्री करते हैं।
तो ये कब ये चेंज हुआ कि ये डॉक्यूमेंट्री से फीचर? हम्म,
तो जब हमने इसके आरटीआई फाइल किए कई सारे, तो गवर्नमेंट ने जो है बार बार कहा कि हमारे पास कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, और ये सत्य भी है, उस वक्त कोई डॉक्यूमेंटेशन हुआ ही नहीं एक्चुअली।
हम्म, हम्म, ओके, अच्छा,
तो 4000 लोगों का मर्डर हुआ, ओके, एब्सोल्युटली।
हम्म, हम्म,
और उनकी लिस्ट 1600 लोगों की तो फोटो, नाम सब कुछ उसमें है, बाकी जो लोग हैं उनका एग्जैक्ट टाइम एंड वो नहीं है, पर they were missing, I mean they are still missing, तो obviously they must be thrown in Jhelum like a lot of people.
हम्म, hmm, हम्म, hmm, हम्म, हम्म,
तो इन लोगों का क्या कहना है जो कश्मीर के जो सेपरेटिस्ट टेररिस्ट ग्रुप्स हैं कि नहीं ये तो सब झूठ बोलते हैं, आप सिर्फ 219 लोगों की एफआईआर है।
हम्म, हम्म, राइट,
ये बहुत बोला जाता है, ये सब जर्नलिस्ट भी बोलते हैं, बरखा जी भी बोलती हैं, कई लोग बोलते हैं, हमेशा यही लॉजिक लाते हैं। पर ये सब भूल जाते हैं कि भाई जब रात को बिना चप्पल के लोग भाग रहे थे दो बजे तीन बजे तो एफआईआर कौन लिखा था?
हम्म हम्म। हम्म।
फिर वापस तो गए नहीं लौट के कभी दोबारा।
हम्म हम्म।
और दूसरा जो लोग लिखाने लिखने गए थे, कई सारे ऐसे लोग हैं, फिल्म में हमने जिक्र भी किया है, उनको तो पुलिस स्टेशन के सामने एक व्यक्ति के तो पचास टुकड़े करके उनकी बेटी का हमने इंटरव्यू किया हुआ है पूरा, और उनको एक बोरे में बांध के पुलिस स्टेशन के बाहर ही फेंक दिया।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे में कैसे होता?
हम्म।
तो I said कि जनरली जब जेनोसाइड होता है तो एक वॉर क्राइम की तरह से सारी गवर्नमेंट एक ट्रिब्यूनल बनाती हैं और फिर उस ट्रिब्यूनल में लोगों को बुलाती हैं और कहती हैं ये वीडियो ये कैमरा रखा हुआ है, कोई नहीं है, आप बस बोलिए अपनी दास्तान।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो लोग अपने वॉर बताते रहते हैं, फिर कुछ क्वेश्चन आंसर्स होते हैं।
राइट राइट हम्म।
ये किसी भी एक सभ्य सोसाइटी में होता है, हमने कभी किया नहीं तीस साल में, और अब ज़रूर अब सबको लगता है निकल गया, अभी करना नहीं।
हम्म। हम्म।
तो हमने अपने दिमाग में सोचा, अपने दिमाग में एक ट्रिब्यूनल बनाया हमने, अपनी पांच लोग थे हम, तो एक एक को कर दिया, अच्छा तुम ये करोगे, तुम ये करोगे।
हम्म। हम्म।
और फिर हमने सारी दुनिया में जहां भी first generation victim, we restricted it to only first generation victim, मतलब किसी के जिस जिसके पिता या माँ के साथ हुआ और वो था एज अ विटनेस उस इंसिडेंट में, या हो सकता है पिताजी को चार मील दूर मार दिया लेकिन वो लाश लेने गया था उनकी, हम he was part of that, जिसने वो देखा है।
hmm. Right. हम्म हम्म। hmm.
तो ऐसे लोगों की हमने लिस्ट बनाई जो बहुत ज़्यादा है नहीं, क्योंकि अब उस वक्त जो पचास एक साल के थे मर भी गए, तो ज़्यादातर कई यंग लोग भी थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और फिर उनको हमने सब जगह जा जा के साउथ अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड के लोग, सिंगापुर के लोग, जर्मनी में, अमेरिका में, यूके में, जम्मू में, बैंक, सारे विश्व में पर्सनली मैं और पल्लवी जाते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारा एक छोटा सा क्रू था, हम जाते थे गाड़ी रेंट करके उनके यहाँ जाते थे, फिर खाना ना खाते थे उनके साथ, उनके साथ रहते थे।
हम्म।
तो ओपन दम अप, जब वो रेडी हो जाते थे हम बात करेंगे, कईयों के तो हम दो दो दिन गए लगातार।
हम्म।
फिर हम कैमरा ऑन कर देते थे एंड they would speak.
Okay.
और फिर हमने क्या किया चीज़, फिर उसके बाद जगमोहन जी, जो लेट जगमोहन जी थे, उनके जो रिकॉर्ड्स थे, उस वक्त जो डिविजनल कमिश्नर्स थे, आईजीपी पुलिस थे, इस तरह के लोगों का किया।
हम्म। हम्म।
फिर बहुत सारे कश्मीरी मुस्लिम लोगों का हमने इंटरव्यू किया, एक जो नाइन्टीज़ के पहले के लोग हैं और जो नाइन्टी के बाद पैदा हुए हैं।
ओके। हम्म। हम्म।
तो इस तरह का, और सब डॉक्यूमेंटेड है, सब वीडियो रिकॉर्डेड है, ट्रांसक्रिप्टेड है, कुछ उसमें वो नहीं।
हम्म।
फिर हमने इनमें से कॉमन डिनोमिनेटर निकाला, जिसको क्या बोलते हो आप लोग, वो वेन डायग्राम में समझो तो जो ऐसा ओवरलैप, तो जो सबका ओवरलैप था, जो कुछ बातें हैं जो सबको ही बोलते थे, दुश्मन भी बोलते थे, ये भी बोलते, सब लोग बोलते थे।
हम्म। <laughs> हाँ। हम्म। ओके। हम्म।
जैसे दो दिन सरकार नहीं थी और कोई पुलिस, आईजीपी पुलिस नहीं था, गवर्नर नहीं था, कुछ भी नहीं था, तो पुलिस वालों ने ऑर्डर लेना ही बंद कर दिया था किसी से, तो कुछ कर ही नहीं रहे थे, वो भी जलसे में शामिल हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये बात कश्मीरी मुस्लिम भी बोलते हैं, राइट।
हम्म। हम्म।
तो ये कॉमन थ्रेड है उसका कि police became like absolutely vegetable.
hmm. हम्म।
तो ऐसे जैसे कई लोगों ने ये, ये तो मुझे कई मुस्लिम लोगों ने भी ये बात बताई है कि आ, जब इन लोगों का हुआ, कई कहते हैं ना कि पाकिस्तानी टेररिस्ट आ गए थे, एकदम झूठ है, क्योंकि उनके पते और सब बताने वाले उनके नेबर्स थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये तो मुझे कश्मीरी मुस्लिम वीडियो पे बताया हुआ है मुझे, तो उन लोगों ने जो नफरत करते हैं और कहते हैं पंडित की थ्योरी भी गलत है, तो हमने वो सारी चीज़ें निकाली।
हम्म।
तो वो अलग अलग इंसिडेंट्स थे, एक कहानी आपकी हो गई, एक किसी की हो गई।
हम्म।
और उनको हमने एक टाइमलाइन में वीव किया।
हम्म हम्म।
Just that liberty we took which is a legit creative liberty I mean it's a film formatting कई लोग करते हैं सब।
Right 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 right. और वो टाइमलाइन कब से कब की है?
वो टाइमलाइन यूँ समझ लीजिए कि उन्नीस सौ पचासी से शुरू होती है और करीब दो हज़ार तेरह पंद्रह तक चलती है।
हम्म। अच्छा ओके।
और जो कॉन्टेम्प्रेरी पार्ट है वो तो आज तक का है, एकदम करंट।
राइट राइट। हम्म।
तो यूँ समझ लीजिए कि 1990 की पॉलिटिक्स क्या चल रही थी और 2022 में क्या 21 में क्या पॉलिटिक्स चल रही है, इन दोनों को जक्स्टापोज कर दिया।
हम्म हम्म। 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 तो नब्बे को जब एग्जोडस हुआ उससे पाँच साल पहले एक तरीके से आप मान के चल रहे हैं कि वहाँ से कुछ ट्रिगर हुआ कि अब ये आपदा आने वाली है और वहाँ होती है और उसके बाद की फिर कहानी है वो तो खैर अब थिएटर में जाके देखेंगे।
चलो हाँ ग्लिम्सेस या और 2022 तक है ये 2021 तक समझ लीजिए।
हाँ 2022 तक।
हाँ।
अच्छा अच्छा गुड। तो जब मतलब जब आपने कहानी बनाई या कहानी कही तो मतलब इसमें आप कुछ मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं या सिर्फ कहानी कहने की वो कर रहे हैं? क्योंकि मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि मतलब ये कश्मीरी पंडितों की कहानी नहीं कही गई है जब ये टर्म को यूज़ करता है तो उसमें एक ये भी छुपा होता है कि एक पर्टिकुलर है ना, वो उस घटना को देखने का जो एक तरीका है उसको कभी वो नहीं किया गया। अदरवाइज एक्सोडस हुआ कश्मीरी पंडितों के बारे में या कश्मीर के बारे में बा, बात होती रही है, लेकिन एक पर्टिकुलर तरीके से कि जैसे आप खुद ही कह रहे हो कि यहाँ ये जब एक्सोडस होता है तब अगर 200 लोग ही फाइल्स में हैं तो वही 200 सही हैं, जबकि यही लोग चौरासी या 2002 के बारे में कहेंगे कि नहीं, अगर वहाँ सरकारी आंकड़े में 700 हैं तो असलियत तो 70,000 होगी।
हम्म हम्म
तो ये जो हाइपोक्रेसी है वगैरह, ये जो कोई नहीं पूछता वगैरह, इसको कोई उजागर नहीं करता, क्या दिमाग में था कि इस हाइपोक्रेसी को, इस ये जो पहले किस्म का जो नैरेटिव है इसको हमें काउंटर करना है या कुछ इस तरीके का था, या अपने आप आपको लगता है कि वो हो गया क्योंकि ये सच है?
हम्म। आम, उसको ही काउंटर करता है ये एक्चुअली ये हिपोक्रेसी ही को एक्सपोज कर देखो लोग मरे हुआ एक दर्द की कहानी है।
हम्म हाँ। हम्म हम्म
ऑब्वियसली ह्यूमन स्टोरी है ड्रामा है और हम जो भी कश्मीर के बारे में जानते हैं पॉलिटिकली जानते हैं ना?
हम्म राइट
हमने पॉलिटिकल डिस्कशन के अलावा कभी कश्मीर के एक्सोडस की बात की नहीं है जेनोसाइड जानते नहीं है लोग।
राइट हम्म हम्म
तो ह्यूमन स्टोरी है। पर मेरा मेरा ये था कि देखिए ये 1990 की राजनीति है ठीक है उस वक्त क्या चल रहा था?
हम्म हम्म हम्म
और आज 2021 की राजनीति है।
हम्म
तो आपको ये समझ में आना चाहिए ये कैसे कनेक्टेड है एक दूसरे से क्योंकि बीच के जो तार हैं वो तो सारे लेफ्टिस्ट मीडिया ने और लेफ्टिस्ट एक इकोसिस्टम ने उड़ा दिए काट दिए।
राइट हम्म
वो किसी से भी आप बात करिए अगर कश्मीर में मैं तो बहुत बार अभी बीच में गया हूँ आप जाइए तो लोग कहते हैं उस वक्त तो वीपी सिंह की सरकार थी जो कि बीजेपी के साथ कोलैबोरेशन में थी।
हम्म हम्म राइट हम्म हम्म
पर ये सत्य नहीं है। ये इस तरह से सत्य नहीं है कि आपने किसी के घर में एक सुरसुरी बम लगा दिया आज और वो आज नहीं फटा करेक्ट?
हम्म हम्म हम्म।
और आप चले गए वहां से और कोई दूसरा बंदा उसके बगल में आके खड़ा हुआ, तब वो फट गया दो घंटे बाद, तो आप कहें साहब मैं तो था ही नहीं मौके वारदात पे।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
ये वैसी बात है।
हम्म।
राजीव गांधी की सरकार ने सारे बीज बोए और ये तो जगमोहन साहब ने अपनी किताब में लिखा है loud and clear Sheikh Abdullah के बारे में कि जब शेख साहब के बारे में बच्चा बच्चा बोलता था कश्मीर में, श्रीनगर में, all the Muslims used to say about Sheikh साहब कि when he is in Delhi he is a secular, when he reaches Jammu he becomes a communist, by the time he reaches Srinagar he becomes a communal.
हम्म। hmm. हम्म। हम्म। hmm. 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 <laughs> हम्म।
ये उनने कहा, ये मैं नहीं बोलता, उसने दिए भी है, डॉक्यूमेंटेशन किया।
हम्म, हम्म।
तो ये तो चल,
और वो, वो चीज़ दिख गई जब ध-, धारा 370 हटी, तो जो इन, इनके बोल निकल के आए, तो वो जो, जो लोगों, जो कश्मीर के लोगों को सिर्फ चेहरा जो दिखता था, वो देश के बाकी लोगों को भी दिखने लगा।
हाँ हाँ। या
तो ये सच है।
या
आपने राजीव गांधी का नाम लिया, तो क्या नेहरू जी बच गए हैं इस कहानी से?
हाँ, मैं, मैं उतना पीछे गया नहीं। देखो वो दूसरा एक चैप्टर है पूरा है, यानी कहीं कहीं जिक्र ऐसा नहीं है
<laughs> हाँ। हाँ, अब ये भी बात भी है कि कहाँ कहाँ तक आप ले जाएंगे, आपने उस टाइमलाइन को पकड़ा है।
कहाँ कहाँ तक ले जाएं। हाँ, और दूसरा क्या है कि मैं ऑडियंस की इंटेलिजेंस को मानता हूँ।
हम्म।
देखिए Tashkent files, Buddha in a traffic jam पूरी तरह से ऑडियंस की इंटेलिजेंस को रिस्पेक्ट करते हुए बनी थी।
हम्म। हम्म।
मतलब बॉलीवुड में तो सब कहते कोई समझेगा ही नहीं, पर मुझे पता था लोग समझेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या होता है, लोग इंटेलिजेंट होते हैं, वो थोड़ी सी चीज़ बोलो तो वो तार जोड़ लेते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
होता क्या है, वो जो थोड़ी सी चीज़ बोलने वाली है वो कोई बोलता ही नहीं है, फिल्मों में कोई दिखाता नहीं।
हम्म, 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 हम्म।
एक फिल्म आई थी हैदर, मैं बार बार उसका नाम लेता हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ इस फिल्म को उससे कंपेयर किया जाए, ये मेरी दिली तमन्ना है, क्योंकि ये नैरेटिव की लड़ाई है पूरी।
राइट। हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म, हम्म।
हैदर उसी पीरियड की बनी थी, नाइन्टीज, नाइन्टी से नाइन्टी टू, नाइन्टी थ्री के पीरियड की फिल्म है वो।
हम्म, हम्म।
उसमें कश्मीरी हिंदू या कश्मीरी पंडित का जिक्र तक नहीं है उस फिल्म में।
हम्म।
ये कैसे पॉसिबल है कि आप एक ऑथेंटिक फिल्म बनाएं और कहें कि ये तो भाई इंडिया का शोकेस फिल्म है, सारी दुनिया को देख, और उस पीरियड का जिक्र ही नहीं।
हम्म। हम्म।
मतलब आप जर्मनी में एक फिल्म बनाएं जो कि हिटलर को छूती हो, लेकिन उस पीरियड में ज्यूज का जिक्र तक ना हो उसमें, यानी नामो निशानी ना हो, जैसे ज्यूज एग्जिस्ट ही नहीं करते।
हम्म। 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 हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये जो हिपोक्रेसी है, एक इतनी aggressive intense one sided story, उसको मैं तोड़ना चाहता था।
right. हम्म। हम्म।
और 2020 की बात तो मैं बताता हूँ, और ये सत्य है कि इस नैरेटिव को ये कैसे कंट्रोल करते हैं।
हम्म। हम्म।
जो नंबर वन आज जो सबसे चर्चित एक ओटीटी कंपनी है, सबसे चर्चित, उनके, उनके हेड जो हैं उनने बोला भी कि हमारी कंपनी यहाँ सक्सेसफुल नहीं है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
उन लोग वो कश्मीर फाइल्स खरीदना चाहते थे। मैंने आपको बताया बड़े वल्गर प्राइस पे लेना चाहते थे।
हम्म। राइट। हम्म।
मैं अगर, अगर मैं बहुत ही एक typical commercial minded film maker होता तो मैं इतना पैसा एक्स्ट्रा मुझे उसमें मिल रहा था कि हम सब लोग ऐश करते, कोठी बनाते उस वक्त में।
अच्छा।
या बट we वो ये हुआ कि उन्होंने मुझसे ये बोला कि इस फिल्म में आप जो टेररिज्म वगैरह है उसमें कोई एडजेक्टिव तो नहीं यूज़ कर रहे हैं, ऐसा डायरेक्टली पूछा मैंने, क्या मतलब है?
हम्म। हम्म।
तो they said कि भाई हमारी एक ग्लोबल पॉलिसी है कि आप लोग इस्लामिक टेररिस्ट वर्ड यूज़ नहीं कर सकते, I hope you are not using it.
हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा कैसे पॉसिबल है ये, और ये मैं ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूं, I mean it can be checked, verified with them.
हम्म। hmm, hmm, hmm.
तो उन्होंने बोला नहीं हमारी ग्लोबल पॉलिसी हम नहीं जानते, हम हमने नहीं बनाई है।
हम्म।
तो मैंने कहा तो कैसे करें भाई, वो जिसने किया है उस रलिव गलिव शलिव, या तो मुसलमान बन जाओ या भाग जाओ या मर जाओ, ये तो इस्लामिक टेररिज्म है ना भाई, मुसलमान बन जाओ बोल रहे मुंह पे और राज करेगा अल्लाह और समथिंग, उनके जो नारे थे सारे वो ये तो नहीं थे कि भाई हम आपसे पॉलिटिकल आइडियोलॉजी में हम सहमत नहीं, आप निकल जाइए, ऐसा तो नहीं था हम आपसे कल्चरली सहमत नहीं, तुम दिवाली मनाते हो हमें पसंद नहीं।
हम्म। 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 राइट। हम्म।
वो तो डायरेक्ट था कि या तो तुम हमारे धर्म में कन्वर्ट हो जाओ या भाग जाओ या मर जाओ, और जो नहीं भागे उनको मार डाला।
हम्म। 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 हम्म।
और ये भी कहा गया था कि हिंदुओं तुम यहाँ से भागो अपनी औरतों के बिना, राइट, क्योंकि तुम्हारी औरतों, हाँ हाँ पूरा लाउड स्पीकर फिल्म देखेंगे आपको समझ में आए।
राइट। हम्म। और मस्जिदों से ये कहा गया था, मस्जिदों के लाउड स्पीकर से ये कहा गया। हम्म। हम्म।
अच्छा, हिंदुओं को ही नहीं मारा, सिखों को भी तो रिलीजन के ही कारण मारा।
हम्म।
सिखों को इसलिए थोड़ी मार दिया कि वो धंधा ज़्यादा अच्छा करते हैं या कमर्शियल जेलसी थी, जैसा बरखा जी ने बताया था, तो वैसा तो था नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा आप ऐसे बात कर रही हैं कि जैसे आ, मैं होलोकॉस्ट पे फिल्म बनाऊं और आप बोले नहीं आप इसमें नाजी और हिटलर के बारे में एक शब्द नहीं बोल सकते।
हम्म। हम्म।
अरे तो मारा किसने उन लोगों को, ज्यूज को?
हम्म।
तो तो फिर then they came they said अगर ऐसा है तो मुस्लिम भी तो मरे थे। तो मैंने कहा ये सत्य मुस्लिम भी मरे थे।
हम्म।
तो They said फिर आपको हिंदू टेररिज्म वर्ड भी यूज करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
मैंने हिंदुओं ने तो नहीं मारा पुलिस वाल पुलिस वालों को, जो मुस्लिम लोग मरे थे उनको तो मुस्लिम लोगों ने ही मारा क्योंकि वो टेररिज्म के अगेंस्ट खड़े हुए थे।
हम्म। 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 हम्म।
तो we walked out from there, मैं और पल्लवी और हमारे एक और सज्जन थे साथ में, we walked out from there, we said no we won't do business with them.
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये जो कंट्रोल ओवर एक वन साइडेड नैरेटिव, और मैं अभी अमेरिका में भी था, वहाँ पे तो आप जानते हैं इस्लामोफोबिया पे कांग्रेस में बिल पास हो गया और बहुत जल्दी वो सेनेट में भी हो जाएगा और बिल बन जाएगा।
हम्म। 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 राइट। हम्म।
मतलब अमेरिका में आप फिर इस्लाम या ये इस्लामिक टेररिज्म के बारे में कभी कुछ नहीं बोल पाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
और फिर अमेरिका में वो हो जाएगा, ब्रिटेन में आएगा, फिर धीरे धीरे इंडिया के लोग कहेंगे अमेरिका ने कि आप भी करिए।
हम्म। राइट। हम्म।
तो इससे भी मैं एक लड़ाई लड़ रहा हूँ अपने लेवल पे अलग।
हम्म। हम्म।
और ये फिल्म यही बताती है कि जब इस तरह का फैनेटिक रिलीजियस टेररिज्म आता है तो what do you lose.
हम्म। Right.
और ये एक ऐसा पर्सपेक्टिव है जो शायद किसी ने आज तक उसकी तरफ नजर नहीं उठाई।
हम्म।
अब मैं बताऊंगा नहीं क्या पर्सपेक्टिव है, फिल्म में आप देखना, पर it's a very unique new perspective.
हम्म। <laughs> नहीं, बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल, तो ये इस्लामिक टेररिज्म मेरा अ, मैं कहीं <laughs> नहीं नहीं, यहाँ पे काटना होगा मेरे अ, सही में, क्योंकि वो सारा पॉलिटिक्स वॉलिटिक्स सब फिर दिमाग में आ जाता है ना।
यहाँ अलाउड है बोलना। <laughs>
हाँ, तो तो चलिए, अच्छा हुआ उस अमेरिकन कंपनी को आपने ये नहीं किया कि ज़बरदस्ती जो कह रहा है कि हिंदू टेररिज्म घुसाओ, जहाँ की हिंदू जिनका एक्सोडस हुआ है आप वही करो। इस मतलब इससे बड़ी बचकानी बात क्या हो सकती है। और जो शुरू में आपने कहा था, I think हाँ, इस पर गवर्नमेंट को सोचना होगा, IT rules वगैरह आए हैं, उसमें कहीं ना कहीं ये सब होगा। और मूवी हम देखेंगे उसमें क्या कितने ट्रेलर से तो लगता है कि आपने हाँ कोई इसमें वो बैलेंस करने की कोशिश नहीं की है, जो सच है, अगर चुभता है किसी को, कड़वा लगता है तो लगे। तो अमेरिका में ऐसा कुछ लोगों को लगा क्या हेकलिंग वगैरह इस तरह का आपको सामना करना पड़ा कि ये पहले आप कभी स्पीच वगैरह देने गए थे तो एक बार कुछ पाकिस्तानी, दो बार हाँ हेकलिंग वगैरह हुआ, इस दौरान हुआ इस तरीके का?
दो बार दो बार हुआ था। इस बार एक यूनिवर्सिटी में हुआ था, मैं यूनिवर्सिटी ऑफ मैसाचुसेट्स में गया था, तो वो भी काफ़ी लिबरल यूनिवर्सिटी है ना, कई प्रेसिडेंट्स वगैरह डेमोक्रेट टाइप के भी जाते हैं।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
तो वो होता क्या है कि कोई ऐसा प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर टाइप के लोग पढ़ लेना, बहुत लिबरल, तो सारे स्टूडेंट्स को लगने लगता है कि हम भी उस राह पे चलें तो शायद हम भी बन जाएंगे।
<laughs> हाँ,
तो <laughs> क्या नया मुल्ला ज़रा ज़ोर से अजान पढ़ता है, वैसा है।
हाँ, हाँ,
तो तो वहाँ पे they try to corner me, pin me down, stuff like that.
okay हम्म
तो मुझे थोड़ी ह्यूमैनिटी वगैरह की बात कर रहे थे ये सब, फ्री कश्मीर और ये सब।
हम्म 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 हम्म
तो आ, पर मैं I know how to deal with them, tackle with them.
hmm
पर इस बार तो इंडियन लड़के थे जिन लोगों ने ऐसा किया।
हम्म
पिछली बार तो कश्मीरी मुस्लिम लोग थे, they try to हैकल। एक बार तो एक मंदिर में ही मेरे को उनने थोड़ा मैन हैंडल भी किया था।
हम्म हम्म okay okay so are you so are you concerned कि इस तरीके के लोग हैं, एक मतलब कश्मीर और उसके साथ पाकिस्तान का कनेक्शन तो हो ही जाता है, और जो ग्लोबल एक लेफ्ट है जो इनका एक तरीके से अलायंस हो गया है इनका, तो और आपके अगेंस्ट तो जैसा पहले पहले भी हेकलिंग वगैरह हुआ था जब आप स्पीच वगैरह देने गए थे, तो इसकी do you think कि इसके बाद वो चीज़ और बढ़ जाएगी?
पर ठीक है, जब उखली में सर डाला है तो मुँह सर से कैसे डर।
Are you concerned about it और और how do you see it?
भाई देखिए ऐसा है कि
You have to, मतलब अभी आप uh, कुछ दिन पहले Twitter अकाउंट भी डीएक्टिवेट हुआ था, उसकी भी कोई वजह थी इन सब चीज़ों से जुड़ी हुई या क्या?
देखो मैं उस बारे में कई लोग बोल रहे थे, मैंने इसलिए नहीं बोला। कुछ चीज़ें मुझे बोलना भी नहीं चाहिए एज अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन और कुछ सिक्योरिटी रीज़न से।
हम्म हम्म हम्म
पर इतना आपको बताता हूँ कि जब हम फिल्म शुरू कर रहे थे तो होम मिनिस्ट्री ने, ने लोगों को भेजा, उन्होंने बोला कि थोड़ा सा थ्रेट परसेप्शन है तो आप सिक्योरिटी ले लीजिए।
हम्म हम्म
और इस मामले में महाराष्ट्र गवर्नमेंट को भी बोलूँगा, उनने भी तुरंत जब होम मिनिस्ट्री सेंटर से हुआ तो जैसे तो एक्चुअली उन्हें जब कोई बोलता है ना कि वो आके जो बंदा, एक लड़का जो हमारा ऑफिस में, उसने कहा सर वो वर्सोवा थाने से दो पुलिस वाले आए हैं, तो आपकी जान सूख जाती है दो मिनट के लिए कि भाई एक तो वैसे ही महाराष्ट्र में जो सरकार है वो बड़ी वेंजेंस वाली है, वो है वैसे ही, वो उनका कैरेक्टर डीएनए में है उनके, किसी ने गलत बोला जाके पीट दो, मार दो, दुकान जला दो।
ओके हम्म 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 <laughs> हाँ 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 राइट हाँ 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 हाँ
बाला साहब के वक्त में तो किसी वो मीडिया हाउस में भी जा जाके खूब पीटा था। एक वो बड़ा फेमस कोई एक जर्नलिस्ट है वहाँ का मराठी का, उसको भी मारा था बहुत पकड़।
हाँ राइट राइट हाँ
तो एनीवे, तो तो उनने बोला कि नहीं आपको सिक्योरिटी लेनी ही पड़ेगी। आई मीन इसमें मुझे पहली बार पता चला कि it's not your choice whether, हाँ no it's not your choice.
हम्म। अच्छा।
और अगर आप मना करते हैं तो आपको थाने में जाना पड़ता है और पर्सनली वहाँ एक एफिडेविट उनके जो थाना इंचार्ज वगैरह के सामने साइन करना पड़ता है, एग्जैक्ट रीज़न देना पड़ता है, कन्विंसिंग कि आप क्यों नहीं ले रहे हैं इसको।
हाँ। हम्म। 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 अच्छा।
हाँ, तो I have gone through all that process.
Okay.
तो पर वो ऐसा है कि मैं जब शूट करने गया था तो उस वक्त कुछ एक ऐसा हादसा हो गया था कि मैं कुछ कश्मीरी यंग लड़के लड़कियों को मैंने डिनर पे इनवाइट किया था, वो लोग आए भी थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वहाँ पे मेरे नाम पे उन लोगों ने बड़ा बवाल हुआ, उन लड़कियों के पीछे भी काफ़ी उनको बड़ी धमकियाँ दी।
हम्म। हम्म।
And she is a, I mean I shouldn't be saying that, पर she is very well known person over there in art and things like.
हम्म। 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 हम्म।
तो उसको छोड़ के भागना भी पड़ा कश्मीर से कई दिनों के लिए।
ओह! हम्म।
जिन लोगों के साथ मैंने काम किया था, फिर उसकी नौबत ही आ गई, जिनने मेरे साथ काम किया था वो तो वहीं रहते हैं श्रीनगर में, तो उनको इतनी धमकियाँ मिली तो उन्होंने बोला हमारा नाम ही मत डालिएगा फिल्म में।
हम्म।
It's a very sad thing to do.
हम्म।
And then they issued a fatwa against me, जो काफ़ी टीवी न्यूज़ में चलता रहा उस वक्त में।
हम्म। हम्म।
तो अब ये हो गया है कि यानी फैमिली तो मेरे जैसी नहीं है, they didn't sign up for this.
हम्म।
जब मैंने शादी की थी, my wife didn't sign up for कि तुम एक दिन चेंज हो जाओगे और ये करोगे।
Right, right. True, true. <laughs>
My children came to this world without signing this that I will do that.
Hmm. hmm.
तो I have to be responsible towards them.
हम्म। हम्म।
और दूसरा ये हो गया कि अब मैं जिस फ्रीडम से कहीं भी चला जाता था सुबह वॉक पे, ये वो दुनिया भी, I have to avoid that.
हम्म। हम्म। हम्म।
और कश्मीर में मैंने इतनी शूटिंग की है, बहुत शूटिंग की है, इवन ये टेररिज्म
हम्म। हम्म। तो सारी ये मूवी की शूटिंग सारी कश्मीर अधिकतर?
ने सारी नहीं की है, most of it we have done it, पर कुछ एक पोर्शंस जो थे वो फिर फतवा फतवा हो गया तो संभव नहीं, तो फिर वो हमने मसूरी और देहरादून में किया।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ, निकलना।
हमने फिर मसूरी में सेट लगा लिया था।
ओके। हम्म। हम्म।
और तो अब मैं कश्मीर मुझे नहीं लगता है मैं बीस तीस सिक्योरिटी के, कम से कम बीस पच्चीस सिक्योरिटी वाले रहते हैं अलग अलग एजेंसी के, टू गो देयर।
हम्म। कि बिना जा सकते हैं। हम्म। हम्म।
या
और अ, अपने घर में, घर का मतलब मुंबई में, अपने फ्रेटर्निटी में, वहाँ पे एक, या फ्रेटर्निटी सिर्फ फिल्म मेकर्स की नहीं, मीडिया की भी अगर बात करें तो वहाँ तो खैर आप पहले ही से थोड़े बहुत आपके लिए चिढ़ मची है कई लोगों को। <laughs> और इसके बाद <laughs>
अब और हो जाएगी, तुमसे बात कर रहा हूँ तो, तो यानी that's the last nail in the coffin.
तो अभी ये मूवी के बारे में बातचीत करने को लेकर कुछ ऐसा रेजिस्टेंस आपको दिखा है कि नहीं, वो बात ही नहीं करना चाहते? जैसे अभी मैं सर्च कर रहा था गूगल पे, मैंने ऐसे ही अ, वो देखा, the Kashmir files NDTV करके मैंने गूगल में डाला और उन्होंने ऑलरेडी एसईओ के लिए उन्होंने एक पेज बना रखा है, गैजेट्स डॉट एनडीटीवी पे गया वो, उन्होंने एक पेज बना रखा है कश्मीर फाइल्स करके, क्योंकि उनको भी पता है कि लोगों को तो इंटरेस्ट होगा ही। तो इसमें रिलीज डेट 11 मार्च ये सब दिखा रहा है। और क्या लिखता है, the propaganda film has been written and directed by Vivek Ranjan Agnihotri.
What?
They already have declared it a propaganda film, who previously helmed the equally controversial The Tashkent Files.
तो ये अभी इन्होंने मतलब ये तब की लिखी हुई है, मैंने इसका हिस्ट्री वगैरह सर्च किया, जबकि आपने शायद पाँच पाँच सेकंड के ट्रेलर्स भी रिलीज न किए होंगे, तब इन्होंने एसईओ पर्पस के लिए ये पेज तो बना दिया है एग्जैक्टली, ये बहुत सारे मीडिया हाउसेस।
ताकि कश्मीर फाइल्स की सर्च में आ जाए। अच्छा, मुझे नहीं पता थी
हम नहीं कर पाते इसके लिए और भी।
अच्छा, I had no clue about it Rahul.
हाँ हाँ, ऐसे बहुत लोग करते हैं जब उनको मालूम होता है कि भविष्य में कोई भी मूवी आने वाली है, कोई अनाउंस भी कर दे तो उसका पेज ऑलरेडी बना लेते हैं ताकि लोग गूगल करें तो उसको उस पेज पे आ जाए और उस पर थोड़े प्लेस होल्डर टेक्स्ट जो नॉर्मल सी चीज़ होती है वो डाल देते हैं।
अच्छा। तो उनका
लेकिन ये प्लेस होल्डर में भी इनका बायस दिख रहा है कि जहां इन्होंने ऑलरेडी, जब इन्होंने ट्रेलर नहीं देखा था, जब इन्होंने कुछ जिनको पता नहीं होगा, तब ऑलरेडी इन्होंने लिख रखा है प्रोपेगेंडा फिल्म और इक्वली कंट्रोवर्शियल ताशकंद फाइल्स। तो ये तो हालत है। तो एनडीटीवी तो खैर इनसे
नहीं, अब आपने जवाब ही दे दिया, मैं क्या बोलूं इस बारे में, मैं मैं कुछ नहीं बोल सकता हूँ।
तो ताशकंद फाइल्स में लेकिन कम से कम जैसे ये थे आपके भाई साहब, क्या नाम है, नसीरुद्दीन, ये थे कम से कम, you know, आजकल तो वो भी बहुत झंडा लेके हैं फासिज्म और इन सब चीज़ों के खिलाफ लड़ते हुए।
हाँ। हाँ, हाँ।
गलती से बीच में बोल दिया था तालिबान के खिलाफ, तो अब उसकी भरपाई कर रहे हैं बहुत ज़्यादा बोल के।
हाँ, हाँ,
तो इस बार इस इसमें जब आप कास्टिंग कर रहे थे तो आपको कुछ ऐसा लगा क्या, आप उनके पास गए या ऐसे लोगों के पास गए जिन्होंने मना कर दिया हो?
नहीं, मैं एक तो मुझे अब इतनी तो मुझे अब उम्र भी हो गई है, तजुर्बा भी हो गया, तो मुझे पता है कि हाँ भाई किसके पास नहीं जाना चाहिए, यानी बार बार सांप के बिल में आप हाथ नहीं डाल सकते हैं, पता है। पर कई सारे नए लड़के लड़कियां जो हैं आए हैं अभी, जो लोग शायद 2000 के बाद पैदा हुए हैं और जिनके माँ बाप एम्बिशियस थे, तो वो इस तरह की यूनिवर्सिटीज़ में या कॉलेजेस में पढ़े जहाँ शायद एक विचारधारा से ब्रेन वॉश हो गए, उनके माँ बाप भी परेशान हैं उनसे। वो एक्टर्स काम नहीं करेंगे सिर्फ इसलिए कि उनकी एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है। No, this is utter crap. I mean, ये तो बहुत एक दुर्भाग्य की बात है, मेरे लिए नहीं, उनके माँ बाप के लिए और उनके खुद स्वयं के लिए। ये कैसे संभव है? तुम ये देखो, इतना लंबा इतिहास है बॉलीवुड का, और ये क्या पॉलिटिक्स करेंगे जितनी पॉलिटिक्स पुराने स्टार्स ने की है, क्या खा के कर नहीं सकते? सुनील दत्त कन्याकुमारी से कश्मीर पैदल चल के गए थे अपनी बेटी के साथ, कांग्रेसी थे, करेक्ट? देवानंद ट्रक भर के लोगों को ले गए थे इंदिरा गांधी के अगेंस्ट करने के लिए, वो तो कांग्रेसी नहीं थे, एम आई राइट? और देवानंद और सुनील दत्त बड़े अच्छे दोस्त थे और साथ में काम करते थे। राजेंद्र कुमार की अलग वो थी और सुनील दत्त की अलग थी, दोनों की बेटे बेटियों की शादी हुई है आपस में। राजेश खन्ना कांग्रेस के थे, अमिताभ बच्चन बीजेपी के थे, कॉन्टेम्प्रेरीज थे, साथ में घूमते थे फिरते थे। धर्मेंद्र बीजेपी के थे, अमिताभ बच्चन कांग्रेस के थे, दोनों ने इतनी सारी फिल्में साथ में की हैं। विनोद खन्ना बीजेपी के थे, ये कांग्रेस के, दोनों ने इतनी सारी फिल्में साथ में की हैं। कभी और सारे ये स्टार्स किसी भी कैंपेन करने भी जाते थे। एक तो मैं जानता हूं कांग्रेस के जो हमारे थे उसमें उनको अटल बिहारी वाजपेयी जी जब खड़े हो रहे थे तो उनकी कैंपेन करने चले गए थे, उस वक्त गाली भी खाई थी उनने लोगों से, तो बोले तो क्या हुआ, वाजपेयी जी की मैं इज्जत करता हूं, कांग्रेस से लड़ता हूं तो क्या हो गया। तो ये सब हमेशा होता आया है। ये जावेद साहब कट्टर कम्युनिस्ट, और इनने बीजेपी के धर्मेंद्र बीजेपी के थे, उनके साथ क्या फिल्म करने से मना कर दिया था?
हम्म, हम्म।
भाई तो कार्ड होल्डर कम्युनिस्ट हैं, ये ऐसे कम्युनिस्ट नहीं है, तो कार्ड होल्डर हैं, कार्ड होल्डर हैं।
हम्म। हाँ, हाँ, ये अब जावेद अख्तर तो वैसे ही हैं। हम्म।
और इन लोग ये किसी व्यक्ति की उपासना नहीं करते हैं।
हम्म।
जैसे चलो बीजेपी के आप कह सकते हैं मोदी जी के भक्त हैं, कांग्रेस वालों को कह दो नेहरू गांधी के भक्त हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये कम्युनिस्ट बड़ी अजीब कौम है, ये किसी की किसी की नहीं होती दुनिया में।
<laughs> हम्म।
ये एक आइडियोलॉजी पकड़ के चलते हैं, ऑपरेसर वाली और ऑपरेस्ड वाली, और सब खुद ऑपरेसर्स हैं और बात करते हैं ऑपरेस्ड की।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
तो कभी ये प्रॉब्लम नहीं था। पर ये 2000 के बाद की जो जनरेशन आ रही है, इतना जहर कहीं से लेके आ रही
हम्म। वही तो वोक जनरेशन है।
है, वो क्या है, इतनी जहर लेके आ रही है, तो उन लोगों ने मना कर दिया काम करने से।
<laughs> हाँ। अच्छा।
अच्छा, और जो ये मीडिया है पूरा, मैं नाम लेके बोलना चाहता हूँ क्योंकि वो भी मेरा नाम खुल के लेते हैं, तो मैं क्यों छुपूं उससे।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
ये जितने क्विंट है फॉर एग्जाम्पल, कोई मेरे को ट्रोल करेगा मेरे बारे में अगर कुछ लिख देगा बात, तो उसका जो मैनेजिंग एडिटर है वो नीचे जाके उसमें एक स्माइली डालता है, just to you know tell them कि I am with you.
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। hmm. हम्म, हम्म।
ये तो मैंने कभी जिंदगी में नहीं देखा था, मैं भी नहीं करता हूं ये तो।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो ये लोग जो हैं इनने डिसाइड कर लिया हम बॉयकॉट कर देते हैं, तीन चार लोग को, इनकी रोजी रोटी बंद कर दो तो ये ऐसे ही खत्म हो जाएंगे, हम अपना डिक्टेट करेंगे।
हम्म। हम्म। राइट।
पर इनको ये आइडिया नहीं है कि एक साइलेंट मतलब गहराइयां के साथ जो अभी हो रहा है।
हम्म, हम्म।
अच्छा, इतने अंधे भी हैं ये लोग, इतने ब्लाइंड हैं कि गहराइयां का क्या है पब्लिक रिएक्शन सारी दुनिया जानती है, बच्चे से भी आप वो टीनेजर से पूछ लो वो भी कहेगा थर्ड रेट फिल्म है।
हम्म। दिख रहा है उनको। हम्म, हम्म। हम्म।
और मैं कह रहा हूं ये नहीं है अच्छी फिल्म, क्योंकि ना तो स्टोरी है ना कुछ है।
हम्म, हम्म।
लेकिन उसके जो मेन स्टार्स हैं वो कह रहे हैं कि मुझे इतनी तारीफ इस फिल्म की मिल रही है, I am overwhelmed, और ये या तो झूठ बोलते हैं या इन्हें दिखता नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और यही मीडिया का हाल हो गया। तो इस फिल्म को तो ये ताशकंद फाइल तो चलो उनने सोचा अंडर एस्टिमेट की थी फिल्म, पर इस फिल्म को अंडर एस्टिमेट नहीं कर रहे हैं वो, उनकी एक स्ट्रेटजी है।
राइट, हाँ। हाँ। हम्म।
उसमें से मीडिया वाले अकेले थे और बॉलीवुड वाले अकेले थे जो रेजिस्ट और कांग्रेसी लोग वो कर रहे थे।
हम्म। हम्म।
पर इस बार एक बहुत बड़ी इंटरनेशनल लॉबी है, ह्यूज, जो पाकिस्तान से जुड़ी है, इस्लामिक कंट्रीज से जुड़ी है और अमेरिका के डेमोक्रेट लोग हैं।
राइट। हम्म। हम्म। हम्म।
तो let's see क्या रिएक्शन होगा। आपने देख ही लिया प्रोपेगेंडा फिल्म, यही बोलेंगे और क्या बोल सकते हैं।
हाँ, हाँ, इससे ज़्यादा और क्या कह सकते हैं, पर वो दिख जाएगा।
<laughs>
जैसे ताशकंद फाइल्स में ले देकर लास्ट में उनको मानना ही पड़ा कि हम चाहे कुछ भी कहें, movie has been a success.
या
तो होपफुली ये भी वही होगा। तो ताशकंद फाइल्स की बात कर रहे हैं, ये कश्मीर फाइल्स है, तो मतलब आप कोई सीरीज़ या ट्रायोलॉजी की तरफ बढ़ रहे हैं, या फिर ये ऑलरेडी ये पार्ट ऑफ ट्रायोलॉजी है, पहला बुद्धा था और वो हाँ, Right, it, it wasn't.
नहीं, Buddha wasn't, wasn't a part of trilogy. Trilogy ये फाइल सीरीज जब मैंने ताशकंद फाइल जब शुरू की थी तो मेरे दिमाग में दो तीन सब्जेक्ट घूम रहे थे।
हम्म, हम्म, हम्म,
<clears throat> हालांकि Kashmir files was never a part of that, वो तो एक अलग वो बन गई फीचर फिल्म, कैसे बन गई ईश्वर जानता है।
राइट, हम्म, हम्म,
तो आ, अरे मैं थोड़ा सा उसको क्रिएटिव हूँ, थोड़ा इंटेलेक्चुअल बात करता हूँ।
<laughs> हम्म।
तो जो हमारे तीन शेर दिखते हैं, चौथा दिखता नहीं, तीन शेर दिखते हैं डेमोक्रेसी के।
राइट। हम्म।
तो पहली जो फिल्म थी ताशकंद फाइल्स, वो थी right to truth, Kashmir files है राइट टू जस्टिस, और जो इसके बाद वाली फिल्म बना रहा हूँ that is right to life.
hmm. हम्म।
तो ये तीन मैंने सोचा था।
ओके।
तो
सो अभी राइट टू लाइफ सिर्फ डिसाइडेड है या फिर वो ब्रॉडली किस टॉपिक पे होगा वो भी subject Matter rather.
टॉपिक भी डिसाइडेड है उसका, the Delhi files. हाँ, दिल्ली फाइल्स नहीं, दिल्ली फाइल्स तो उसका नाम मैं पंजाब फाइल्स भी रख सकता।
अच्छा, ये 84? अ, एटी नहीं, हाँ, राइट,
दिल्ली फाइल्स में बहुत थोड़ा यानी एक सत्तर साल में हमने क्या किया है इस देश के साथ, थोड़ा उसके बाद, हाँ उसके बारे में है।
डेमोक्रेसी और इन सब चीज़ों को लेकर।
वो भी बहुत इंटेंस फिल्म है, मतलब उससे भी ज़्यादा इंटेंस फिल्म है वो।
इंटरेस्टिंग। तो उसमें उसका रिसर्च चालू हो गया है या?
उसका हमने चालू किया था लॉकडाउन के करीब दो तीन महीने पहले, तो मतलब जनवरी के आसपास इन टू थाउजेंड नाइनटीन।
ओके।
या
ओके, ग्रेट। तो ट्रायोलॉजी वहाँ जाके ख़त्म होगी या फिर हू नोज़, शायद ये ख़त्म नहीं हो, ये सीरीज़ बन जाए।
पता नहीं, देखो हाँ क्या पता, क्या पता तीसरा बने ही नहीं, कब क्या हो इस फिल्म के बाद मुझे पता नहीं।
हाँ। <laughs> नहीं, नहीं। <laughs> नहीं, नहीं, बिल्कुल इस, ये इतनी सक्सेसफुल हो कि आपके पास इतना रिटर्न आए कि हाँ, ट्रायोलॉजी नहीं पूरी आप सीरीज़ बना सको।
ईश्वर, ईश्वर करें।
तो, अ, मूवी में ऑब्वियसली पल्लवी हैं, अ, अनुपम हैं, अनुपम खेर, अ, मिथुन चक्रवर्ती हैं, राइट, ट्रेलर में वो हैं।
मिथुन चक्रवर्ती हैं।
और नए लड़कों को आपने, जिन्होंने मना कर दिया उनको छोड़ दें, तो उन, उन लोगों को आपने वो कास्ट किया है आई बिलीव।
हम्म, हाँ, या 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 पुनीत सर हैं जैसे, पहले मैंने उनको लिया था यजुवेंद्र सिंह को, वो जो उसके युवराज के पिताजी नहीं है पंजाब में, उनको लिया था, और अच्छे एक्टर हैं, इसमें कोई संदेह नहीं, उनके क्राफ्ट की मैं कभी बुराई नहीं करूँगा, तो उनको लिया था, उस रोल में फिट होते थे वो।
तो हाँ, पुनीत सर, हाँ। हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। ओके। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
पर हम पहुँच गए शूटिंग करने देहरादून में, तो उनका तब काम आ रहा था मसूरी, और आ, उसके दो दिन बाद उनकी शूटिंग शुरू होनी थी।
हम्म। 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 हम्म।
पर उसी रात को जब मैं लैंड किया और मैं जब होटल में रात हो गई थी, जाके मैंने खोला तो मुझे बहुत सारे मैसेज दिखे, किसी ने कहा विवेक सर ये देखिए, तो उनने फार्मर्स प्रोटेस्ट में एक स्पीच दी थी, और उस स्पीच में उनने कहा था कि हिंदू औरतें जो हैं सब तवायफ हैं, हाँ टके टके में बिकती हैं, तवायफ हैं, ये है वो ये सब।
हम्म। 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 हाँ, हाँ, टके टके में बिकती थी और क्या क्या। हाँ, हाँ। हम्म।
तो मैंने कुछ आगे सोचा ना पीछे, कुछ भी नहीं किया मैंने इमीडिएट, हाँ सॉरी गलती, सॉरी I am सॉरी, गलती से निकल गया मेरे नाम वो, हाँ तो हाँ सॉरी।
योगराज सिंह, आप यो-, Yajurvindra बोल रहे हैं। हाँ, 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 हाँ।
तो इमीडिएटली मैंने आ, उनको एक लेटर भिजवाया कि योर कॉन्ट्रैक्ट इज़ टर्मिनेटेड, जो होगा देख लेंगे उसको।
हम्म। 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 हम्म।
अब कर तो दिया उस वक्त मैंने कि इनको फिल्म में नहीं रख सकता हूँ, पर अब लें किसको।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो मुझे लगा एक ऐसा आदमी है जो हमेशा खड़ा होता है कॉज के लिए, चाहे कुछ भी हो जाए, रात को दो बजे।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो मैंने श्री पुनीत इस्सर को फ़ोन लगाया, वो गोवा में कोविड की छुट्टियां मना रहे थे।
हम्म, हम्म। अच्छा।
<coughs> मैंने कहा महाराज ऐसी बात है कि मेरी, उसके पहले मैं उन्हें जानता भी नहीं था, कभी मिला भी नहीं था, हाई हेलो भी नहीं हुई थी, नेवर, पुनीत इस्सर से कभी नहीं मिला था।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो मैंने बस फ़ोन करके उनको ये बोला कि भाई, उनका नंबर लिया किसी से, और मैंने कहा कि एक ऐसी चीज़ है जिसमें बिल्कुल क्या क्यों कैसे सवाल पूछे नहीं जा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
क्या आप कल ये फिल्म शूट करने आ सकते हो? कह अरे मैं गोवा में हूँ।
सीधा शूट पे, हाँ।
हाँ, मैंने कहा कॉस्ट्यूम भी नहीं रेडी, कुछ नहीं है, कुछ रोल क्या है?
डिस्कस, हाँ।
मैंने कहा रोल, रोल अगर आप भरोसा करते हो, मैं कश्मीर जेनोसाइड पे, पुनीत ने जेनोसाइड वर्ड सुना, कहता ये अपना हिंदू कश्मीरी हिंदुओं का जेनोसाइड ना।
हाँ। हम्म। हम्म।
मैंने कहा हाँ।
हम्म, हम्म।
कहता बोल कब आना है।
हम्म।
वो बम्बई गए सुबह की फ्लाइट से, अपने कपड़े उठाए सारे और शाम की फ्लाइट से वो देहरादून पहुंचे वाया दिल्ली, और अगले दिन से शूटिंग चालू कर दी।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
तो इस तरह के भी लोग हैं।
हाँ।
प्रकाश बेलावड़े हैं जो बहुत इंटेलेक्चुअल एक नेशनलिस्ट क्रिएटिव हैं, National Award विनर हैं वो भी, वो हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अ, तो ऐसे कई सारे बड़े, और दर्शन कुमार है, he is doing a main role, और कई सारे कश्मीरी लोग भी हैं।
हम्म। तो एक्टर्स ऑब्वियसली आपके डिपेंडेबल और भरोसे वाले हैं ही, पल्लवी ऑब्वियसली, हाँ बिल्कुल, हाँ।
पांच तो National Award विनर्स हैं, छह तो, तो हाँ।
तो वो तो उसमें तो I think, अ, आपको पूरा कॉन्फिडेंस होगा ही। जिन्होंने पैसे लगाए वो, अ, उन पे कितना कॉन्फिडेंस था, आपको लग रहा था कि हाँ ये मतलब उन जब उन्होंने लगा दिए तब ऑब्वियसली कॉन्फिडेंस था। उसके पहले जब आप फाइनेंस के लिए लोगों से बात कर रहे होंगे तो उसमें हाँ।
नहीं, अक्सर, अक्सर इस तरह की फिल्मों में जब पैसा कोई लगा देता है, पहला इंस्टॉलमेंट देता है, उसके बाद अंडर कॉन्फिडेंट हो जाता आदमी कि दूसरा देगा कि नहीं देगा, और दूसरा नहीं देगा कहीं ऐसा नहीं पहला भी मांग ले वापस विद इंटरेस्ट।
हाँ। अच्छा। <laughs>
होता है ये कई बार मेरे साथ हो चुका है, दो तीन बार, तो दो तीन बार हो चुका है ऐसा मेरे साथ।
राइट, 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 राइट। हाँ, हम्म, हम्म,
तो नहीं, अब पर प्रॉब्लम तो था, यानी समस्या तो थी, लेकिन, आ, बिक-, देखिए मैं हमेशा एक बात बोलता हूँ, और मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, तुमने मैं कई बार ये पहले भी बोल चुका हूँ तुमसे भी और लोगों से बोलता हूँ कि हम लोगों को ना सक्सेसफुल होने से शर्माना नहीं चाहिए।
हम्म, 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 हम्म,
हम लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास छोटे शहरों से आते हैं जहाँ पे ये सिखाया गया है अरे पैसा क्या है, वो तो हाथ का मैल है, और क्या देखो ये सेठ लोग तो ऐसे ही करते हैं, वैल्यूज़ होनी चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म,
पर वैल्यूज़ होनी चाहिए, पर उन वैल्यूज़ को वर्ल्ड तभी रिकग्नाइज करेगा जब उसका सक्सेस जुड़ी हो।
हम्म, राइट।
तो अगर ताशकंद फाइल नहीं होती तो इस फिल्म में कोई पैसा नहीं लगा था।
हम्म, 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 ट्रू, ट्रू, ट्रू।
तो थोड़ा लोगों को कॉन्फिडेंस था कि प्योर जो बिजनेस वाले थे, अब जैसे जी स्टूडियोज वगैरह, यस वो लोग करते हैं सपोर्ट, पर हैं तो हार्ड कोर बिजनेस people, मतलब तो स्टूडियोज एक पैसा नहीं लगाते ऐसे सब्जेक्ट पर, उनको भी कॉन्फिडेंस था कि हाँ पिछली बार बिना कुछ किए, तब उनको फेथ नहीं था मेरी फिल्म पे, जीरो फेथ था, तो डेढ़ सौ कुछ एक स्क्रीन में रिलीज हुई थी।
हाँ, हम्म, हाँ, हाँ, right, right. Nobody is here for charity. True, right, right. हम्म, राइट, राइट, राइट।
तो इस बार उनने बोला कि नहीं हम करते हैं, तो they came as a part partners, not the full, they are also one of the producers.
<laughs> hmm, hmm,
और अभिषेक अग्रवाल एक हैदराबाद के प्रोड्यूसर हैं, यंग एकदम।
हम्म, ओके।
उन्होंने जब मैंने अनाउंस किया, कोई तो हमारे साथ था नहीं, हमने ऐसे ही अनाउंस कर दिया हम कश्मीर फाइल बना रहे हैं, जो होगा देखा जाए, क्या होगा, नहीं बनाएंगे कोई गोली तो मारेगा नहीं।
हम्म, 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 हम्म। <laughs> हाँ,
तो उनने कहीं से ढूंढ ढांड के मुझे मेरा नंबर निकलवाया और वो मुझसे मिलने आए बम्बई।
हम्म,
उन्होंने कहा सर देखिए मैंने को ताशकंद फाइल से भी मतलब नहीं है, मुझे उससे भी मतलब नहीं है, मुझे इतना भरोसा अगर कश्मीर पे आप फिल्म बना रहे हैं तो आप करेक्ट बनाएंगे, झूठ नहीं बनाएंगे, और मेरे दिल के ये सब्जेक्ट करीब है, मैं इसको फाइनेंस करना चाहता हूँ, लेकिन मैं शायद पूरी फिल्म फाइनेंस नहीं कर सकता हूँ, तो मैं पार्ट पेमेंट कर सकता हूँ, पार्ट कहीं और से आपको लाना पड़ेगा।
हम्म, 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 ग्रेट। हम्म, हम्म, हम्म,
तो तब मेरे को मैंने कहा जो आ रहा है वो तो आप अच्छा शुरू तो करते हैं।
<laughs> हाँ, हाँ,
मैंने कहा, आ जाएगा दूसरा भी पार्टनर। फिर हमारी फिल्म कोविड में जब फंस गई, that's the time when Zee came to help.
हाँ,
They said अच्छा ठीक है, तुम लोगों ने काम कर लिया है, you have got money also, everything is in place, so we are safe, तो now we'll come help.
अच्छा, hmm, right, excellent, excellent.
That's how it happened. या
Now अभी अ, जब वो पुनीत इस्सर वाले अ, का वाकया जब आप डिस्कस कर रहे थे, then you use the term Kashmiri Hindus. इस पे भी you know internet वगैरह पे थोड़ा बहुत नैरेटिव है कि नहीं कश्मीरी पंडित से यूज़ करना चाहिए, कश्मीरी हिंदूज अब आप जब यूज़ करते हैं then there is a you know you are trying to give it a communal colour, you know which is a very stupid kind of a argument in, I mean, you are trying to give a communal color is a very stupid argument, which is, which you can always rest assured कि ये हमेशा stupid cases में ही दिए जाते हैं। But here I will, उसका context अलग हो सकता है।
Pandit versus Hindu, that's what you said.
हाँ, राइट। सो कई लोगों का है कि नहीं कश्मीरी पंडित्स ही यूज करना चाहिए। तो is there any conscious decision कि वहाँ पे आपने कश्मीरी हिंदूज यूज किया है मूवी में, या फिर ऐसा कुछ नहीं है? I mean this okay, okay, hmm, hmm, okay,
नहीं है, ऐसा है, ऐसा। अब तुम देखोगे मैंने बहुत स्मार्टली उसको हैंडल किया है, क्योंकि इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। देखो ये बिना बात की बहस है एक तरह से, और नहीं बिना बात की मतलब हो सकता है दोनों के आर्ग्यूमेंट्स करेक्ट हों, पर इसका कोई सोल्यूशन निकलने नहीं वाला है कभी।
hmm, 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 hmm,
वो इसलिए कि जिसकी जुबान पे शब्द चढ़ गया है।
hmm,
अब जैसे यूँ समझो मैं तो भोपाल में बड़ा हुआ हूँ, लेकिन मैं भोपाली नहीं हूँ, क्योंकि भोपाल, भोपाली का एक अलग कॉनोटेशन है।
hmm, राइट, <laughs> hmm,
मैं कभी आपको अकेले में समझाऊँगा, किसी भोपाली से पूछ लेना। किसी को बोले ये भोपाली है, उसका मतलब जनरली होता है कि ये होमोसेक्सुअल है, हाँ नवाबी शौक वाला व्यक्ति, हाँ।
अच्छा। <laughs> ये मेरा ओके, हाँ,
पर जनरली यूसेज में कहते हैं हाँ भोपाली है, ये भोपाली है, but it they don't mean anything by that.
Okay, हाँ, हाँ,
Term चिपक जाती है ना जैसे, तो कई लोग कहते हैं I am a Tamil Brahmin, right, तो they don't mean कि कुछ और, वो अपना एक आइडेंटिफाई करते हैं उसे।
hmm, hmm, हम्म, हम्म, हम्म,
तो पंडित इसलिए हो गया कि जो वहाँ एक तो बहुत क्वालिफाइड लोग कश्मीर में माइग्रेट किया जहाँ से, तो पढ़ा लिख के शंकराचार्य क्यों गए थे वहाँ, तो तो, तो वो लोग गए।
हम्म, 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 हम्म,
तो जब वो बहुत स्पेशलाइज कर लिया एक सब्जेक्ट में, मतलब अब वो फिलोसफी में इतना आगे पहुँच गए तो वो पंडित हो गए उस सब्जेक्ट के। तो इस तरह से पंडित, पंडित बिरजू महाराज, पंडित, तो वो पंडित
हम्म, हम्म, राइट, पंडित जवाहरलाल नेहरू।
पंडित जवाहरलाल नेहरू, तो पंडित एक उपाधि की तरह से यूज होता था।
<laughs> राइट,
पर वो फिर इतना कॉमन हो गया क्योंकि वहां पे सिर्फ विद्वान और स्कॉलर्स जाते थे कि वो पंडित से ही आइडेंटिफाई होने लगे सब लोग।
हम्म, हम्म,
तो आ, अभी जो ये तो पॉलिटिकल नैरेटिव वाले लोग बोलते हैं कश्मीरी हिंदू, लेकिन जो बच्चा बड़ा ही हुआ है कश्मीरी वहां पे, जिसने मुंह से ही कश्मीरी पंडित 24 घंटे बोला है, तो उसके मुंह से नेचुरली वो निकलेगा, और उसके लिए उसको ब्लेम भी नहीं करना चाहिए कि अपने कर रहे हो।
हम्म, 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 हम्म,
लेकिन सवाल ये है कि कश्मीरी पंडित वर्ड ही नहीं आता कहीं पे, या हिंदू वर्ड भी नहीं आता। आप बोल बिहारी है, इजंट इट?
हम्म, हम्म, हम्म।
ये आंध्रा से है भाई, ये गोवन है, ये महाराष्ट्रियन है, ऐसे ही बोलते हैं हम।
हम्म। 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 हम्म।
ये इसलिए हुआ क्योंकि कश्मीरी जो मुस्लिम्स थे उन्होंने बोला ये कश्मीरी वर्ड गलत है, कश्मीरी मुस्लिम वर्ड यूज होना चाहिए यहाँ की पॉपुलेशन के लिए।
हम्म। अच्छा। हम्म।
और उन लोगों ने ये डिफ्रेंसिएशन लाया, क्योंकि आप बहुत सारा लिटरेचर पुराना देखें अगर आज से हजार ग्यारह सौ साल, यानी जब एक टाइम ऐसा भी आया था जब सब सेटल हो गए थे, हाँ भाई अब ये रियलिटी है, ये इन्वेडर्स थे, इन्हें लूट किया, ये किया, रेप किया, कन्वर्ट किया, जो कि, पर अब मामला सेटल हो गया, अब हम शांति से रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कश्मीरी ही वर्ड यूज किया जाता था।
हम्म।
कश्मीरी मुस्लिमों ने कहा नहीं ये तो हमारा लैंड है, और ये फैक्ट किसी को पता भी नहीं है राहुल, जो वहां रहे हैं उससे उनको पता।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने जेनोसाइड कब होता है? जेनोसाइड अदरिंग, सबसे पहले कहिए भाई ये आदमी अलग है।
हम्म। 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 हम्म।
सेकंड आइडेंटिफाइंग, मतलब दूर से देख के बोल दे कि ये ज्यू को जैसे मार्क लगाते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हिंदुस्तान में किसी को ये बात पता ही नहीं है, even the top most politicians तक को ये बात नहीं पता है कि मुस्लिमों ने वहां पे सब फहरन पहनते हैं।
हम्म।
आप जानते हैं फहरन एक ऊपर से लेकर नीचे तक लंबा कंबल जैसा कपड़ा जो पहनते हैं कश्मीर में, वो हिंदू मुस्लिम सब पहनते हैं, हर कोई वही पहनता है।
हम्म। ओके। हम्म। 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 राइट।
तो उन्होंने कहा फहरन से तो पता ही नहीं चलता है कौन मुस्लिम है और कौन।
हम्म।
अच्छा, और उस वक्त लड़कियां भी बुर्का और हिजाब नहीं पहनती थी, आदमी लोग टोपी नहीं लगाते थे, तो सब एक से दिखते थे, सबकी दाढ़ियां हैं, हिंदू लोग भी दाढ़ी बढ़ाते थे वहां पे, एक कल्चरल वो हो गया था।
हम्म। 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 हम्म।
जैसे बिहार में कश्मीरी और सॉरी बिहारी मुस्लिम भी लुंगी पहन के रिक्शा चलाता है, हिंदू भी लुंगी पहन के रिक्शा चलाता है, तो आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कौन कौन है।
हम्म। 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 राइट।
और वो सड़क पे पांच बार नमाज पढ़ने का भी नियम नहीं था वहां पे, अंदर जो था अंदर था।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि हिंदू दूर से पंडित को आइडेंटिफाई करना चाहिए।
हम्म।
तो उन्होंने दो चीजें की, उनका एक तो नाम रखा बट्टा, बट्टा मतलब कावर्ड्स, ये जो दाल की खाने वाले, दाल खाने वाले कमजोर होंगे, तो उनका नाम रख दिया बट्टा, बट भट्ट से आया, भट्ट से बट्टा बना।
हम्म। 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 ओके। हम्म। हम्म।
और दूसरा उनका जो फहरन था हिंदुओं का, उसमें नीचे एक प्लेट लगवा दी, जो प्लीट होती है ना, ऐसे एक एक्स्ट्रा कपड़े का वो लगवा दिया, ताकि दूर से देख के समझ में आ गया ये हिंदू बच्चा है या ये हिंदू है।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
अदरिंग तो उन लोगों ने की, जब उनने अदरिंग की तो फिर कश्मीरी पंडित टर्म भी फिर मीडिया यूज करने लगा, क्योंकि वो वहां के जितने मुस्लिम न्यूज़पेपर्स थे वो कहते थे कश्मीरी पंडित, कश्मीरी पंडित।
हम्म। हम्म। ओके।
तो इस तरह से वो अदरिंग चालू हुई सारी की सारी, और इंडिया में किसी को इस बात की नॉलेज तक नहीं है।
हम्म। और ये नॉलेज मिलेगी आपकी मूवी देखकर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
और, और दूसरा उनको टीका लगाना कंपलसरी करी कर दिया हिंदू लोगों को।
हम्म।
भाई बहुत सारे हिंदू टीका तुम कहाँ लगाते हो, हम कहाँ लगाते हैं, तो वो लोग भी वैसे ही थे, तो उनसे बोला नहीं आपको टीका लगाना ही पड़ेगा।
हम्म। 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 हम्म।
और 1990 तक की मेरे पास इतनी फोटोग्राफ्स हैं, लड़कियां तो जीन्स और पैंट और शर्ट पहन के घूमती थी। और शम्मी कपूर की फिल्म की शूटिंग चल रही थी, उसमें पीछे जितनी लड़कियां खड़ी हैं कश्मीरी मुस्लिम या ये सब, उनको देखोगे तो तुम्हें लगेगा कि वो भी फिल्म में कोई रोल कर रही हैं।
हम्म। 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 <laughs> हम्म। हम्म।
ये तो 90 के बाद एक ऑर्गेनाइजेशन थी, उसने ऑफिशियली अनाउंस किया कि लड़कियां अब जो हैं हिजाब नकाब, हिजाब वगैरह तो खैर बाहर का टर्म है, बुर्का पहनना शुरू करेंगी।
हम्म।
और वहाँ से ये टोपी लगाना, लंबी दाढ़ी करना, ये सब वहाँ से शुरू हुआ है।
एक्सीलेंट। हाँ, तो ये इंटरेस्टिंग है
और इसलिए मैं बुर्के की लड़ाई लड़ रहा हूँ, इसलिए मुझ पे इतनी थ्रेट्स भी आ रही हैं, क्योंकि मुझे पता है ये शुरू एक बुर्के और एक नमाज और एक इससे ही होता है।
हाँ। राइट। हाँ, तो ये ये जो टाइमलाइन की आप जो बात कह रहे हो कि ये ऐसे आके जुड़ती है कि पचासी से लेके 2021 तक की बात, और अभी तो खैर हम 2022 में हैं जहाँ की ये हिजाब और बुर्का आपकी
I wish अगर थोड़ी और चौथी में होती तो उसे भी इंक्लूड कर लेता।
<laughs> तो लेकिन उससे उससे ये कनेक्शन जाके जुड़ता है कि कैसे ये तो खुद अपना अदरिंग कर रहे हैं, फिर जाके खुद ही कहेंगे कि हम विक्टिम हैं और वो हैं।
हंड्रेड परसेंट
वहाँ इन्होंने हिंदुओं को ज़बरदस्ती पहनाया, यहाँ अलग दिखने के लिए खुद पहन रहे हैं। बट हाँ, that's that is part of othering yourself actually. तो और दैट्स व्हाट यू से कि मूवी शोज कि इन सब ये जो छोटी मोटी चीज़, जैसे आज कई लोगों को लग रहा है कि ठीक है यार हिजाब पहन के आने दो या वो करके
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं आने दो, ना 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 ना,
तो ये छोटी छोटी चीजें कैसे जाके अल्टीमेटली इवन जेनोसाइड या इतनी बड़ी त्रासदी में
टाइम लगता है भाई, इन चीज़ों में टाइम लगता है, धीरे धीरे होती हैं वो बिल्ड होते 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 होते। मैं अपना एग्जांपल बता दूं, जहाँ हम रहते हैं वर्सोवा में, जो भी वर्सोवा में रहता है इसको सुनेंगे कई लोग तो वो खुद समझ जाएगा, चाहे लेफ्ट का हो राइट का हो, चाहे हिजाबी हो या ना हिजाबी हो। जब मैं वहाँ रहने गया था तो उस एरिया में ज़्यादा कुछ था नहीं, पॉपुलेशन भी नहीं थी बहुत ज़्यादा। तो ऑब्वियसली एक गेटो जैसा था, वहाँ पे कुछ थोड़े मुस्लिम रहते होंगे, मस्जिद थी, लेकिन जो मेन एरिया है वो सारे नए पंजाब के, दिल्ली के लोग ने आके बसा दिया। लोखंडवाला is all like Delhi, आपको लगेगा जैसे आप करोल बाग में आ गए हैं वहाँ पे। तो धीरे धीरे मैंने देखा पिछले आठ दस साल से, स्पेशली इन सेवन एट ईयर्स, कि पहले तो दस बीस पच्चीस लड़के अपना टोपी पहन के और वो सब करके प्रॉपर दिस थिंग वो कलेक्ट होके वहाँ पे शाम को दो दो तीन तीन घंटे खड़े होने लगे। फिर कई लोग वहीं फुटपाथ पे नमाज भी पढ़ने लगे। और फिर रात को ये बारह बजे, जिसको इनके यहाँ कश्मीर में बोलते हैं एक टेरिटोरियल डोमिनेशन, कि रात को this testing the tolerance of others, you know, बीस पच्चीस लड़के अपनी मोटरसाइकिल का मफलर निकाल देते हैं, आप जानते हो मफलर निकाल दो तो वो डुक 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 जोर से आवाज, थोक में लड़के जो है रात को आधा एक घंटे motorcycle round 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 लगाते हैं। Okay, this is to test if somebody is objecting. नहीं करेगा तो धीरे धीरे उसको नॉर्मलाइज करते जाएंगे और टेरिटोरियली आपको डोमिनेट करने लगेंगे। ये ही कश्मीर में भी हुआ एग्जैक्टली। मुझे एक स्टोरी है, किसी ने बताया था कि वहां तो पता भी नहीं चलता था कि कौन किस रिलीजन का है स्कूल्स कॉलेजेस में, क्योंकि एक था बहुत फॉरेनर्स आते थे, शूटिंगें होती थी फिल्मों की, तो वो लोग शूटिंग करने भी जाते, तो एक जनरली कॉस्मोपॉलिटन हिसाब किताब था।
तो कहने धीरे धीरे फिर क्या हुआ, लड़कों ने आके हिंदू लड़कियों को थोड़ा सा सीटी बजाना छेड़ना शुरू किया।
हम्म हम्म।
तो लड़कियों ने रिस्पॉन्ड नहीं किया, उनके भाइयों ने भी रिस्पॉन्ड नहीं किया, फिर जाके हाथ लगाना शुरू कर दिया, फिर हाथ फेरना शुरू किया और धीरे धीरे ये नौबत आ गई कि लड़कियां अपने भाइयों के साथ निकलना बंद कर दिया, लड़कियों ने अपने भाइयों के साथ सिनेमा हॉल में फिल्म देखना बंद कर दिया, राइट।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस तरह से ये नॉर्मलाइजेशन चालू होता है। That's why I am very against this hijab politics, actually burqa politics.
या या वो सारे के सारे लोग कह तो हिजाब रहे हैं, लेकिन हाँ जित जितना जो भी मीडिया में विजुअल्स आते हैं, चाहे चाहे वो कोई प्रोटेस्ट का हो या किसी भी चीज़ का, या कोई स्टूडियो में भी बैठा है वो भी पूरे बुर्के में बैठा होता है।
नहीं, सब बुरके की पॉलिटिक्स है। हाँ, अभिजीत अय्यर मित्रा की बात कर रहे हैं।
और मतलब इससे बड़ा <laughs> नहीं, वो तो बैठा ही, उसके अलावा भी जो लोग हैं वो बुर्के में और बात बोल रहे हैं कि ये हिजाब अलाउड होना चाहिए, तो आ, मतलब जो सामने नजर आ रहा है उसको जब इंसान झुठला सकता है, सामने बुर्के में बैठा है, प्रोटेस्ट बुर्के में, और उसको आप नैरेटिव चला सकते हैं कि ये हिजाब के लिए प्रोटेस्ट है, तो फिर आज से तीस साल पहले जो कुछ हुआ उसके उसकी सच्चाई बदल देना इनके लिए कितनी आसान होगी, ये कोई भी सोच सकता है।
ये सब झूठ है, ये सब झूठ है।
जो आपके नज़रों के सामने वाली सच्चाई जगह जो आप बदल देते हैं, तो उसमें आपको एक बार फिर से बधाई और एक बार फिर से you know it's people should say thank to you कि उस कम से कम वो जो सच्चाई कहीं दब गई थी, छुप गई थी, दबा दी गई थी, उसको कोशिश की है लाने की। और होपफुली इसके बाद और भी लोग बनाएंगे। जैसा आपने कहा कि हैदर के साथ कंपेयर होना चाहिए, तो हैदर की तरह कई सारी और मूवीज़ बनी हैं, तो उन सब का एक काउंटर पार्ट आना चाहिए। ज़रूरी नहीं कि वो vivek agnihotri ही बनाए।
नहीं, दस और फिल्में बननी चाहिए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तो हाँ बिल्कुल, हाँ वही, यही तो है हमारा सबसे बड़ा ट्रेजिडी कि आ, मतलब पार्टीशन हुआ, नाइन्टी हिंदू एक्सोडस हुए कश्मीर में, और भी पता नहीं क्या क्या हुआ है।
होलोकॉस्ट पे कितनी फिल्में और डॉक्यूमेंट्रीज हैं, हमने बनाई नहीं है।
We don't have stories, I mean we have stories, we have victims.
या अरे 84 की तुमने बात की थी ना राहुल, 84 मैंने काफ़ी रिसर्च भी किया उसका, क्योंकि एक अहम हिस्सा है वो दिल्ली फाइल्स का।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो जितनी फिल्में पंजाबी में कई बनी है, हिंदी में बनी है, बैंग बैंग कई और लैंग्वेजेस में बनी है, सब 84 में सिख मैसेकर की बात करते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
करीब चालीस हजार हिंदू लोग पंजाब से विस्थापित किए गए, इतनी लड़कियों का रेप, अरे कितने किस्से हैं, बसों से उतार उतार के आइडेंटिफाई करके मारा गया।
राइट, वो गायब हैं हमारे नैरेटिव से। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
आरएसएस की शाखा चल रही थी सुबह, वहां जाके 20 या 22 कितने लोगों को मार, आज वो शाखा बंद हो गई है, आरएसएस का ऑफिस वहां बंद हो गया है, लेकिन चूंकि किसी ने वो ऑर्डर विड्रॉ नहीं किया तो सिक्योरिटी वाले अभी भी टूटी लकड़ी की कुर्सी पे बैठे रहते हैं।
उस बम की, हाँ, मारा है। हम्म। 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 अभी किसी ए, ए, फिर से एनडीटीवी इस, इस तरह की बातों में एनडीटीवी का नाम आना ही है, तो किसी उसी के जर्नलिस्ट का ट्वीट था कि जब उसने खालिस्तानी इंसर्जेंसी या टेररिज्म को फॉल आउट ऑफ जो गोल्डन टेंपल पे आर्मी का ऑपरेशन था उससे लिंक किया।
हम्म।
ये जबकि उल्टा है, पूरा खालिस्तानी इंसर्जेंसी हुआ, उसके कारण आर्मी को वहाँ जाना पड़ा, लेकिन उसने उलट दी बात कि ये हुआ इसके कारण खालिस्तानी टेररिज्म बढ़ा।
या राइट राइट हम्म।
तो ये तो हालत है कि मतलब चीज़ें बिल्कुल उल्टी कर दी जाती हैं, हिजाब को आपके आँखों के सामने आपके आँखों पे हिजाब कर दिया, पहना दिया जाता है, बुरके को हिजाब बता दिया जाता है।
हाँ। हाँ।
तो बहुत सारे नैरेटिव को चेंज करने की ज़रूरत है और उसमें आप एक अहम हिस्सा निभा रहे हैं, तो थैंक्स फॉर दैट और all the best for your movie.
हाँ। अब मैं भी एक एक आध सवाल तुमसे भी पूछना चाहता हूँ। मैंने मैं क्योंकि वो मैं इनफॉर्मली भी पूछ सकता था, कैमरे भी पूछना चाहता हूँ कि मुझे एक बात बताओ कि ऑप इंडिया एक इतना बड़ा एक नेक्सस है, एक्चुअली मैं जिसको अर्बन नेक्सस बोलता हूँ, अब तो प्रधानमंत्री जी ने भी बोल दिया राज्यसभा में, तो ये पहले तो उनने बड़ा तुम्हें लाइटली लिया, बहुत अंडर एस्टिमेट होगा, कुछ कर कहोगे चलो लड़के करते हैं ये करते हैं, और आपने भी you played to very beautifully कि हाँ भाई ठीक है हमें भी फ़र्क नहीं पड़ता।
अच्छा, श्योर। <laughs> हाँ, हाँ, हाँ। हम्म, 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 राइट, राइट, हाँ, हम्म, hmm, हम्म, <laughs> हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन आज मैं चूँकि अमेरिका में था और तो और मैं कश्मीर में भी शूट किया हुआ है, आ, मैं किसी से भी बात करूं तो उनको खून नहीं उबलता आज की तारीख में।
हम्म, हम्म,
अब मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, ऑप इंडिया से अगर ऑफिशियली बात कर रहा हूँ तो उनका खून उबल जाएगा।
हम्म, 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 हम्म,
तो ये जो तीन चार साल की जर्नी में ये तुमने क्रिएट किया, मुझसे बहुत लोग पूछते हैं, अभी अमेरिका में सब पूछते थे ये बात मुझसे, ये जो एक बिना किसी इकोसिस्टम, बिना एक marketing muscle and financial muscle के धीरे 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 करते रहे, is it because your grit and determination और इट्स योर फोकस और इट्स योर अंडरस्टैंडिंग, या तीनों चीजें, या कई बार कहते हैं कि आ, विरोध इतना हुआ कि उसने मुझे खुदा बना दिया, तो आ,
हम्म, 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 हम्म। <laughs> मुश्किलें इतनी पड़ी मुझ पे कि आसान हो गई।
आसान हो गई, वो तो मैं नहीं बोलूँगा, आसान कहाँ हुई तुम्हारी तो और डिफिकल्ट डिफिकल्ट
हाँ, <laughs> हाँ, नहीं वो काफ़ी मतलब फ्लैटरिंग क्वेश्चन ही काफ़ी फ्लैटरिंग है।
फ्लैटरिंग नहीं है, फ्लैटरिंग नहीं, क्योंकि मैं देखो पहले दिन से you know मैं पहले दिन से जब शुरू हुआ ही था कंसीव, तब से मैं जुड़ा हूँ इस जर्नी से और मेरे दिल के काफ़ी करीब भी है ऑप इंडिया, और तुम I really love you for your political acumen.
हाँ, हाँ, हम्म, हाँ। नहीं नहीं ये राइट, हाँ, हाँ, नहीं नहीं ऑब्वियसली राइट, तो
पर मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ, पर लोगों को भी जानना पड़ेगा कि तुमने मेरी स्ट्रगल सुनी, I am asking you कि what is your struggle today?
हम्म, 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 हम्म। That's what I mean, you know, you have a whole army of, uh, you know, uh, people against you, uh, जो इकोसिस्टम उनका कहा जाता है। So that that struggle obviously continues. हम अभी तक सर्वाइव कर पाए हैं obviously because we have a very dedicated team. It's not because of me.
You know एक आदमी तो टूट जाएगा जब तक उसके साथ पूरी टीम नहीं रहेगी और वो भी उसी तरीके का डेडिकेशन न दिखाए। नुपुर है, निर्वा है, ये लोग और भी एक एक बंदा जो है वो इतना डेडिकेटेड है उसको।
बहुत कमिटेड है एकदम।
हाँ, कमिट अनुपम है, अजित झा, ये लोग जो हैं, ये इनको काफ़ी डेडिकेशन है इस वर्क को लेके।
अनुपम है, हाँ।
और कोई भी चीज़ कोई भी कहता है उसको, यू नो, उसको मतलब काफ़ी गहराई से वो उसको लेते हैं, you know they are involved in it, they are into it. So वो एक वजह है कि अभी तक आए। एंड ऑब्वियसली पीपल, हमारा जो मेन स्टे है वो एडवर्टाइजिंग से नहीं है। People pay us even though there is no paywall, people still voluntary pay us and we book them as revenues and we pay GST on that, other taxes on that.
अच्छा।
तो obviously that keeps on going. जो आपका वो सवाल था कि जो चैलेंजेस हैं वो ऑब्वियसली ये हैं कि ये इतने शातिर तरीके से काम करते हैं।
हम्म।
शुरुआत में they obviously as you rightly said कि दे सेड कि इग्नोर करो, ये तो कुछ है ही नहीं।
हम्म।
ऑप इंडिया का विकिपीडिया पे हमारे एक कुछ जानने अच्छे वो वालों ने पेज बनाया, नहीं पहले पेज बनाया, क्योंकि ये तकरीबन 16-17 की बात होगी, 2016-17 में जब when we started you know getting attention, तो उस वक्त हम मीडिया लाइज वगैरह वो सारा करते थे, फैक्ट चेकिंग हमने ही शुरू की बेसिकली मीडिया में जो आता था, तो उसको लेकर के विकिपीडिया पे पेज बनाया हमारे कुछ चाहने वालों ने।
वैंडलाइज किया। हाँ।
उस पेज को ये जो लेफ्टिस्ट एडिटर थे उन्होंने वेंडलाइज नहीं किया, वेंडलाइज की तो बात बाद में आती है, डिलीट करवा दिया कि Op India is not important enough to have a Wikipedia page.
हम्म।
Now suddenly we realized that this page was brought back with vandalism, fake news और ये सब लिखा हुआ।
Oh my God.
And how it happened, you know, this is, I, I don't think I have said this in public uh, पहले, there is a clear connection कि हमारे इतने सारे दिल्ली राइट्स के जो रिपोर्ट्स थे वो गवर्नमेंट साइट कर रही थी कोर्ट में, क्योंकि और तो जो दिल्ली राइट्स में जो हुए थे बाकी तो सारे सेक्युलराइज्ड रिपोर्टिंग थे।
हम्म। हाँ।
हमने जो था उसको उस तरीके से कैसे ये पूरा बिल्डअप हुआ, कैसे ये अचानक कपिल मिश्रा ने कुछ बोल दिया इसलिए नहीं हुआ, इसके पीछे पूरी एक जमात लगी हुई थी और साजिश थी बहुत पुरानी, और वायलेंस बहुत पहले से चल रहा था अलग अलग देश के हिस्सों में और जाके कल्मिनेट हुआ दिल्ली राइट्स में।
हम्म। साजिश है, हाँ।
ये सारी चीज़ें सिर्फ हमने हमने लिखी और विथ वेरी लिमिटेड रिसोर्सेज हमारे कुछ ओरिजिनल रिपोर्टिंग भी हमने की।
हम्म।
और हालांकि राइट्स के दौरान आप नहीं कर सकते जब तक आपके पास बड़े माइक ना हो और पुलिस आपको जाने दे। और इस तरह की चीज़ें they were being cited by government agencies, police in the court.
तो जिस जब ये कोर्ट प्रोसीडिंग्स चल रही थी, रातों रात ऑप इंडिया का पेज वापस आया जो इन लोगों ने डिलीट करवाया था कि इट्स नॉट इंपॉर्टेंट, और उसको हाँ खुद वापस ये लाए और उस पर ये सारी चीजें डाली ताकि इनका लॉयर जो है वो कोर्ट में कह सके कि अरे ये तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कोट कर रही हो, देखो विकिपीडिया तो एक न्यूट्रल प्लेटफॉर्म है, उस पर क्या लिखा है।
अच्छा फिर खुद चलाया।
So this is how you know they are closely related to each other. मैं ये नहीं कह रहा कि रोज हो भी सकता है, अब तो मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा भी हो सकता है कि हर वीक फ्राइडे को इनका कोई जूम मीटिंग होता हो, but I still don't believe in.
होता है, मैं एक्चुअली खत्म होगा तो दिखाता हूँ कि मैं पहले कई सारे व्हाट्सएप ग्रुप में था और मैं खुलेआम लिखता भी हूँ इसके बारे में, बोल भी चुका हूँ, तो मुझे डिलीट करना भूल गए क्योंकि भाई एडमिनिस्ट्रेटर को नहीं परवाह होगी और ढाई ढाई सौ लोग होते हैं, किसको क्या पता, और मैं कभी रिस्पॉन्ड भी नहीं करता हूँ, तो I am like a sleeping partner in that group.
हाँ, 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 हाँ।
तो मैं कई बार पढ़ता रहता हूँ, होती तो है इनकी।
हाँ। Right. So so that's that's the kind of you know challenge that you never know.
hmm,
इतने सारे बैटल्स आपके लिए खुले हैं ना।
हम्म,
अभी इनका क्या है, इनका इन, इनके तो पचास एक्टिविस्ट हैं, वो अपने अपने बैटल पे लड़ रहे हैं। हमारे तो तीन चार ही हैं, वो पचासों पे लड़ रहे हैं।
हम्म।
इनका इनका तो एक एक एक्टिविस्ट है, एक वॉरियर है, वो एक बैटल लड़ रहा है। यहाँ सेम आदमी सारे बैटल्स लड़ रहा है, क्योंकि कौन कौन सी बैटल फ्रंट कब कब कहाँ से खुल जाए, you never know.
मेरी भी यही समस्या है। हाँ।
And we despite that we continue Facebook, Google, इन सब के ज़बरदस्ती वहाँ के जो वो रहेंगे पब्लिक पॉलिसी वगैरह में वो कुछ अड़ंगा लगाते रहेंगे, बट वी कंटिन्यू. इन इन सारी कंपनीज में भी कई लोग प्राइवेटली बोलते हैं कि नहीं नहीं नहीं, you guys are doing good job, but they can never you know वो पब्लिकली कुछ नहीं कह सकते। पब्लिकली उनको वही करना होगा जो कि ग्लोबल लेफ्ट जो कहता है। So that continues to be the biggest.
नहीं, पर मैं सच्ची कह रहा हूँ, मैं तो मैं कई बार बहुत सेंटिमेंटल भी हो जाता हूँ, सबको बताता हूँ, मेरे जो मुझे जानता है ऑप इंडिया का, मैं तो कई मैं शायद एक आध क्लिप में मैंने स्पीच में भी बोला था एक बार, मैं क्लिप कि मैंने कहा था दो तीन लोगों ने कहीं जो एक दूसरे से मिले भी नहीं थे शुरू किया था, सिर्फ कन्विक्शन से कोई चीज़ कहाँ पहुँच सकती है, राइट।
Hmm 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 हाँ। Right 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 right.
मैं हमेशा बोलता हूँ, लेकिन एक लास्ट बिफोर वी क्लोज, ये इंपॉर्टेंट है मेरे लिए पूछना, क्या कारण है कि ये एक जेन्युइन लड़ाई तुम लड़ रहे हो?
Hmm hmm hmm
ऐसा नहीं कि तुमने इम्पाला, इम्पाला मतलब कोई महँगी गाड़ी खरीद ली या कोई अपार्टमेंट खरीद लिया।
hmm <laughs> नहीं, अभी भी उबर बुक करके आया हूँ और ओला बुक करके जाऊंगा।
हाँ हाँ, मैं भी इनोवा में ही घूम रहा हूँ, तो मेरे, मैं भी ऐसा ही हूँ, मैं तो फकीर जैसा ही हूँ, अपना आईपैड उठाऊंगा चल दूंगा।
<laughs>
<laughs> पर मेरा सवाल ये है, हम लोग जो भारत में आज साठ सत्तर अस्सी करोड़ लोग जो चाहते हैं कि भाई नैरेटिव चेंज हो, ये लड़ाई हमें, हमें दूसरा मिनी कश्मीर पाँच सौ नहीं चाहिए, हमको ये सीए वगैरह नहीं चाहिए, शाहीन बाग नहीं चाहिए, ये लोगों की दिली तमन्ना है।
हम्म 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 हम्म
पर उसके बावजूद तुम्हारे हमारे जैसे जो लोग लड़ रहे हैं वो फाइनेंशियली इतना स्ट्रगल क्यों है?
हम्म
मतलब आपका बैक ऑफ माइंड हमेशा ये रहता है। अब मेरे को ये रहता है कि यार अच्छा मेरे को स्क्रीनिंग करने के लिए जम्मू जाना है तो इतना इतना खर्चा होगा, ये कहाँ से निकालूं मैं यार, इतने ही है उसमें जम्मू जाऊं कि बम्बई वो बेंगलोर जाऊं, क्या करूं?
हम्म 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 हम्म
तुम्हारी भी ये स्ट्रगल चलती है, अच्छा भाई ये बंदे को रखते हैं पर ये है सैलरी, अच्छा अगला क्या होगा, चलो छः महीने के लिए तो कर लेंगे, सातवें महीने में क्या होगा।
हाँ राइट हम्म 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 हम्म
और ये एक इनकॉम्पिटेंट लोग जो कुछ भी नहीं करते, जिनका कोई बैकग्राउंड भी नहीं है, वो करोड़ों करोड़ों रुपए ओवरनाइट कैसे कर लेते हैं।
हम्म।
कई तो ऐसे लोग जो लॉयर भी नहीं है, नोटरी टाइप के हैं, उन्होंने सिर्फ आरटीआई झूठ मूठ की फाइल कर, मेरे ऑफिस में तो हम लोग हर रोज दो चार आरटीआई फाइल करते हैं।
हम्म।
हम, हमें हमें तो लगता है कि बहुत ही थर्ड रेट काम है, मतलब पोस्ट ऑफिस में जाना, दस रुपए दे के करना।
हाँ, हाँ,
ये लोग ऐसे करोड़ों करोड़ों रुपए कैसे एक एक दो दो दिन में कर लेते हैं।
हम्म।
हमारे लोग क्या इसका महत्व नहीं समझते फाइनेंशियल कंट्रीब्यूशन का, जो कि वेस्टर्न लोग समझते हैं और उस मॉडल को लेफ्टिस्ट लोग फॉलो करते हैं कि सपोर्ट your own people.
हम्म। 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 Right.
हमारे दिल से तुम्हें सपोर्ट करते हैं, वो फाइनेंशियली क्यों नहीं ट्रांसलेट होता?
हम्म।
क्योंकि एक टाइम ऐसा आएगा you will be in a difficult position, I will be in a very stuck position, तब कैसे हम आगे बढ़ाएंगे इस लड़ाई को?
hmm. हम्म। नहीं, इसके there are two aspects to it. मैं you know I would be very ingrate and in you know ingratitude will reflect अगर मैं कहूँगा कि लोग सपोर्ट नहीं करते, because मैंने हाँ हमारा तो मेन स्टे ही वही है कि हाँ एग्जैक्टली उस उस त, अब अब वो भी you know I I cannot say कि वो नहीं करते।
नहीं नहीं करते हैं, पर पर उस तरह से नहीं करते जैसे उनके लोग करते हैं।
हमारे तो स्कूल कॉलेज में लड़के जाते हैं, ग्यारह इक्कीस रुपए देते हैं, you know इस तरीके के भी लोग हैं। पर उनका जो ऑलरेडी मार्केट इतना स्ट्रांग है, उनको इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट से, हमारा जो भी सपोर्ट है वो सारा रिटेल सपोर्ट है, उनके पास इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट है। और इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट हाँ तभी होएगा जब आपके पास वो उस, उसके पीछे दशकों नहीं, यहाँ तो डेढ़ सौ साल का इकोसिस्टम है जिसके कारण वो सारे इतने स्ट्रांग इंस्टीट्यूशंस इन्होंने खड़े किए हैं।
हाँ, I got it.
तो वो इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट की हमारे पास कमी होती है, हमें रिटेल सपोर्ट मिलता है।
हम्म
और थोड़े डिफरेंसेस भी हैं, हम काफ़ी ज़्यादा इमोशनल लोग हैं, दो बातें समझ में नहीं आई तो यार कल से इसको सपोर्ट नहीं करेंगे टाइप, तो वो सारे प्रॉब्लम्स अपनी जगह हैं, but retail support is still there.
हम्म हाँ हाँ
People do put their uh, money where their mouth is on the you know nationalist non left side. लेकिन इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट की सबसे बड़ी कमी है। और दूसरा uh, जो कि उसका डेरिवेटिव ही है कि इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट का सीधा मतलब में अगर कहें किसी को ये कॉम्प्लेक्स टर्म लग रहा हो तो it's like आप playing on your home pitch, वो पूरी की पूरी पिच, और न सिर्फ पिच बल्कि ये uh, uh, शुरू के पांच ओवर में क्या वो रहेंगे, फील्डिंग रेस्ट्रिक्शंस रहेंगे, ये सारे उन लोगों ने सेट कर रखे हैं।
हाँ, आपके लिए, खुद के लिए नहीं।
तो वहाँ हाँ <laughs> तो इसलिए उनको खेलना और उनके लिए स्कोर करना काफ़ी आसान है, है ना।
हम्म
तो वो वो चीज़ हमें बनाने में, सीखने में टाइम लगेगा। मुझे याद आता है कि जब पहली बार इंटरनल फील्डिंग रेस्ट्रिक्शंस क्रिकेट की ही बात करूं होती थी और ये सनत जयसूर्या और कालुवितरना मारे जाते थे, और बड़ा गुस्सा आता था, ये क्या फालतू का क्या ये ये रूल ही क्यों बनाया ये।
हम्म
तो ये वो एक अलग सब्जेक्टिव और इंटेलेक्चुअल डिबेट हो सकता है कि वो रूल इंट्रोड्यूस करके क्या क्रिकेट को बिगाड़ दिया गया, जैसे कि टी ट्वेंटी के लिए कहते हैं। लेकिन वही रूल आप एंजॉय करने लगे ना जब सहवाग ने मारना शुरू किया, तो हम हम भी we are waiting for Sehwag, we are not waiting for Godot.
हम्म हम्म
तो जो इस पिच में खेल सके, लेकिन बहुत मुश्किल है हमारे लिए क्योंकि इस पिच पे उनका इतना कंट्रोल है, ये पूरा का पूरा, हाँ सब कुछ वही है, ये पूरा जो आ, उनका जो इंस्टीट्यूशन है जिसके अराउंड एडवर्टाइजिंग, आप तो एडवर्टाइजिंग से आते हैं, मुझे लगता है जब तक मेन प्रॉब्लम एक्चुअली एडवर्टाइजिंग से सुधरेगी।
हम्म बहुत अंपायर भी वही है, सब वही है।
अगर एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री में ये चेंज आ गया ना कि वो आज क्या है कि कुछ भी बेचो, ये पानी बेचो, मोबाइल बेचो, हर चीज़ में वोक मैसेजिंग, हाँ, तो ये मुझे लगता है जिस दिन एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री में कोई सहवाग आ गया, कोई अर्नब आ गया, या जो भी आ गया, अर्नब से मुझे पता है आपको कभी कभी थोड़ा
हम्म हम्म हाँ मोक पैसे। हम्म नहीं नहीं, एक वक्त था, एक छोटा सा, ऐसा नहीं है, देखिए सब सोल्जर्स ही हैं अपने अपने।
हाँ, राइट राइट तो तो एडवर्टाइजिंग में जिस दिन कोई डिसरप्टर आ जाएगा, मुझे लगता है उस वक्त काफ़ी वो बड़ा चेंज होगा।
हाँ। हम्म।
और ऑब्वियसली फिर वेंचर फाइनेंस और इन सब चीज़ों में भी।
और इसीलिए मेरे ख्याल से राहुल, जो यंग जनरेशन है वो बड़े इजीली वो क्या लेफ्ट कल्चर को करती है, उन्हें समझ में आ जाता है कि यहाँ तो देखो इंस्टीट्यूशन बने बनाए, एंट्री इजी है, अरे यार इनके साथ जुड़ेंगे तो पूरा इंस्टीट्यूशन खड़ा करना पड़ेगा।
हम्म हम्म हाँ एग्जैक्टली, बहुत आसान है, हाँ हाँ राइट, हाँ आई आई आप आईपीएल में खेलोगे या टेस्ट मैच के लिए करियर बनाओगे?
तो ये मैं समझता हूँ इस बात को। हाँ, यानी करण जौहर की फिल्म करो तो तुम्हें पीआर, मार्केटिंग, ये सब तो बना बनाया सिस्टम मिल रहा है, पार्टीज एंड ऑल that.
हाँ हाँ हम्म बिल्कुल, हाँ Right right
मेरे साथ करोगे तो गरीबी में जाना पड़ेगा। कई बार हम ये भी कह देंगे यार प्लेन नहीं ट्रेन में चलो, या चलो सबवे से खाना खा लेते हैं।
हाँ राइट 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 तो इधर इंस्टीट्यूशंस हैं आपके क्या?
तो इस इंस्टीट्यूशन का तो एक प्रॉब्लम है।
गिन गिन के दो ही इंस्टीट्यूशंस हैं, बीजेपी और आरएसएस। <laughs> तो इंस्टीट्यूशंस बनाने होंगे, इन दोनों इंस्टीट्यूशंस को नए इंस्टीट्यूशंस बनाने होंगे और अपनी इकोसिस्टम आपको तैयार करनी होगी। तो you scratch my back, I scratch your back किस्म का, तो जब तक वो नहीं होगा तब तक तो ये प्रॉब्लम रहेगी।
भाई जैसे इंस्टीट्यूशन है तो जो लोग नहीं समझते हैं, तुम जो कहना चाह रहे हो वो भी समझा देता हूँ।
हम्म
इंस्टीट्यूशन का मतलब ये नहीं कि एक बिल्डिंग खड़ी है छह माले की और कोई इंस्टीट्यूशन है, ऐसा नहीं।
हम्म हम्म
इंस्टीट्यूशन मतलब when you have consolidated a certain kind of infrastructure and ecosystem and that has become एक सिस्टम जैसा आपने क्रिएट कर दिया है।
hmm hmm हम्म राइट
तो ये इसलिए भी सही है कि आज सुबह ही बिफोर uh, आपसे बातचीत करने की जब बात हुई उसके पहले ही uh, एक बहुत बड़ी कुछ जर्नलिस्ट हैं जिनका कश्मीर जर्नलिज्म से बहुत गहरा नाता है, मतलब अम्बिलिकल कॉर्ड की तरह है कश्मीर।
हम्म हम्म हम्म
उनने कश्मीरी पंडितों के इशू पे भी काफ़ी स्पेशल शोज़ भी किए हैं।
हम्म
कश्मीर में जब वॉर हुआ कारगिल वारगिल में, तो भी उन्होंने एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल उसमें प्ले किया और कश्मीर उनके दिल के करीब रहा है, काफ़ी स्पेशल रिपोर्टिंग की है।
हम्म हम्म
और जब कोई सब्जेक्ट आपके करीब, जैसे मैंने आपको बताया, मैंने कश्मीरी हिंदुओं से भी बात की, मैंने कश्मीरी मुस्लिमों से भी बात करी, फिर मैं दोनों पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहता था।
हम्म हम्म
फिर मैंने जो ये लेफ्टिस्ट लोग हैं जेएनयू वगैरह के, उनसे भी बात की, जो आप फिल्म में बहुत लाउड एंड क्लियर जो जो उनने बोला एग्जैक्टली मैंने वैसे किया बिना एक शब्द जोड़े हुए, क्योंकि मुझे ऐसा लगा ये बहुत सेंसिटिव सब्जेक्ट है और ये सिर्फ आज की बात नहीं है ब्राउनी पॉइंट्स की, कल को दो तीन जनरेशन बाद भी लोग रिफर करेंगे इस पिक्चर को, तो मुझे कोई ये ना बोले कि भाई आपने दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू नहीं दिखाया।
हम्म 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 हम्म। हम्म।
तो उनसे आज सुबह हमारे स्टूडियो जो लोग काम कर रहे हैं प्रोडक्शन, उन्होंने उनसे कहा कि भाई आ, हमारी फिल्म आ रही है और हमको ज़रूरत है, क्योंकि हम कैसे लोगों को पता चले, हमारे पास इतना पैसा तो नहीं है, तो आप विवेक जी के साथ एक इंटरव्यू कर लीजिए, क्योंकि आप भी कश्मीर के बहुत करीब हैं और कश्मीर की राजनीति पे आप अभी तक स्पेशल शोज करती हैं। तो उन्होंने बोला कि नहीं, हम उससे बात नहीं करेंगे। तो उन्होंने क्यों नहीं करेंगे? कले नहीं, वो बस हम लोगों अलग अलग आइडियोलॉजी। तो उन्होंने कहा तो और भी अच्छा है, आप और विवेक जब साथ में आएंगे तो सबको पता है आपकी रिलेशनशिप, तो ये तो हंगामा होगा, आपको तो कमर्शियली टीआरपी के लिए भी बहुत फायदा है।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने बोला हाँ मैं जानती हूँ इस बात को कि ये बहुत वायरल होगा, I know it very well, लेकिन मेरा जो पूरा, मैं लेफ्टिस्ट हूँ, मेरा जो पूरा का पूरा जो ग्रुप है उसके बाद वो लोग मुझसे बात नहीं करेंगे, right, and I will be boycotted by my own people, my own audience.
हम्म। हम्म।
ये बड़ी विचित्र सी बात है। आपने देखा, मैं तो अभिनंदन सेखरी के यहाँ भी चला गया था, मुझसे तो कोई बात करता करता हूँ, सब करते हैं, तुमसे भी कोई करे तुम मना तो नहीं करते कर दोगे?
नहीं, मैं तो कर दूंगा, I have become
a you are creating an institution. तो ऐसा उनने बोला और ऐसा कई और लोग भी बोलेंगे अब आगे चल के, अभी तो हमने शुरू ही किया है।
हम्म।
तो ये है एक इंस्टीट्यूशनलाइज सा, मतलब कहने का मतलब ये है कि मैंने तो नसीरुद्दीन शाह को ले लिया अपनी फिल्म में बिना सोचे समझे, लेकिन क्या वो कल को फिल्म बनाएंगे तो मुझे लेंगे, सवाल ही नहीं उठता, मतलब ही नहीं है उसका रत्ती भर का।
राइट राइट, उनका वो दिमाग में वो है ना, they are convinced, you know, like वो दूसरे को बिगट बिगट और रिलीजियस बिगट बोलते हैं, and they actually they believe in a religion. What is जो खासकर अब्राहमिक तरीका जो होता है उसमें वही होता है कि जो सामने वाला बंदा है वो चूँकि वो गलत रिलीजन से है या हमारे हिसाब से फॉल्स गॉड को वो कर रहा है प्रे, तो उसके साथ ना आप दोस्ती रखेंगे ना कोई संबंध रखेंगे, शादियां वादियां तो सवाल ही नहीं है। और उल्टा उसको आप, वो नर्क में जलने वाला है तो उसको आप जाके सेव करेंगे, उसको आप कन्वर्ट करेंगे। तो वही जो वो होता है, एटीट्यूड होता है, वही एक तरीके से वोक लोगों का भी है, लेफ्ट का भी है, कि वो आपको डिजीज की तरह देख रहे हैं, वो आपको काफिर ना, वो उसे, उनको कन्वर्ट कर, कन्वर्ट करके आपको बचाएंगे।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
वो अपने हिसाब से वो लगे हुए हैं बड़ा दुनिया के बहुत बड़े मिशन में कि इसको बचाना है, इसको बिगट है, इसको कन्वर्ट करना है। आप उस तरीके से नहीं देखते, आप देखते हो कि ये this is just a difference of understanding it.
नहीं नहीं, अब मैं समझ गया हूँ, अब मैं भी थोड़ा, लेकिन वो क्या है ना, एक टीचर का बेटा हूँ तो बचपन से सिखा दिया गया था कि सबसे मिलजुल के रहो, लेकिन मुझे लगता है सबसे बोगस थ्योरी है, जब सामने वाला ही आपसे मिलजुल के नहीं रहना चाहता है तो आप उसको क्या कर सकते हो।
हाँ, बट <laughs> हाँ। हाँ, हाँ, राइट, एग्जैक्टली, हाँ।
तो मैंने I also will take it head on.
फिर
मुझे देखिए, आपको अभी से बता रहा हूँ, जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के क्रिटिक्स हैं वो इस फिल्म को रिव्यू नहीं करेंगे।
हम्म, हम्म।
जो कुछ लोगों को, हाँ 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 हाँ, और जिनको मजबूरी में करना पड़ेगा वो कहेंगे प्रोपेगेंडा फिल्म है, वो क-, कई तो ये भी कहेंगे कि ये तो सरकार ने फाइनेंस की है, कई लोग कहेंगे ये तो कुछ रईस कश्मीरी पंडितों ने फाइनेंस कर दी है, किस तरह की अजीब अजीब सी बातें करेंगे, और ये सब बिना फिल्म देखे करेंगे।
हाँ, हाँ, वो तो ऑलरेडी आपने देखा, एनडीटीवी ने तो ऑलरेडी प्रोपेगेंडा बोल दिया। हाँ, हाँ, राइट, हम्म, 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 बिल्कुल, हम्म,
और जब फिल्म देखेंगे और रिस्पॉन्स लोगों का देखेंगे तो फिर वो मेरे पे पर्सनल अटैक करेंगे, मेरे को डिस्क्रेडिट करेंगे, फिर मेरे को लिख देंगे अच्छा इनने तो कभी दलितों के बारे में ट्विस्ट करके ये बोल दिया था, ये तो ये मीटू का है, अरे ये तो ये, that's what they will try to do basically.
हम्म, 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 हाँ, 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 हम्म, हम्म, right, हम्म।
तो ठीक है, लड़ने उतरे हैं मुझ
या बट एनीवे, हाँ, जैसे, अ, इतने सारे बैटल्स खुल ही जाते हैं हमारे लिए, तो but this is an important battle to be won कि कम से कम पुरानी नैरेटिव्स जो हैं उसको सही तरीके से दिखाएँ।
या
और once again all the best, और हम जाएँगे।
एंड मैं बिफोर यू क्लोज, मैं सच्ची में, मैं मेरे कई परिवार के लोग, मेरे बहुत जिगरी दोस्त, मेरे, अ, फैमिली, अपनी इमीडिएट फैमिली के बिहाफ पे और तमाम करोड़ों यंग इंडियंस के बिहाफ पे मैं तुमको, नुपुर को, तुम्हारी पूरी टीम को कंग्रेचुलेट करना चाहता हूँ, तुमको थैंक यू बोलना चाहता हूँ।
हाँ। हम्म, हम्म, थैंक यू। हम्म, हम्म।
देखो मेरी आँखें गीली होने लगी क्योंकि इतने घाक सांप हैं ये लोग।
<laughs> हम्म, हम्म,
तुमने जो एक्सपोज किया राना अयूब का केस, पूरी जो उसकी स्टोरी टेलिंग की, जिस तरह से लिखा, उसको इजी किया कि आम आदमी समझ सके, that is commendable.
हम्म, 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 हम्म,
I think after long time anybody has done.
हम्म, हम्म।
अगर मैग्सेसे अवार्ड किसी को पुलित्जर मिलना चाहिए तो इस जर्नलिज्म को मिलना चाहिए, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट ये है, सरकार कोई भी चलाए, इस्टेब्लिशमेंट ये है, इस्टेब्लिशमेंट के आवाज खड़े होकर सामने उठाना, hats off to you.
<laughs> हम्म, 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 या, या, राइट। हम्म, हम्म।
I wish, uh, तुमको Saraswati will bless you and you guys will do.
Thank you, thank you, and, uh, all the best to both of us on that note. और please go ahead and watch the movie.
<laughs>
OTT पे आए इसका इंतज़ार ना करें, इसको थिएटर में जाके देखें और let's make it a successful movie. Thank you.
Thank you Rahul.